हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका DigitalTyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों sp bakshi की बुक objective general english. दोस्तों बुक जो चल रही है हमारी, दो चैप्टर पूरे हो चुके हैं और काफी टाइम से काफी अच्छा रिस्पॉन्स स्टूडेंट्स दिखा रहे हैं और बहुत अच्छे से रेगुलरली पढ़ रहे हैं। फिर भी कहीं डाउट है अगर आपको तो जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करिए दोस्तों, एक लाइक जो है ना वो एनर्जी बढ़ा देता है हमारी। इसके साथ साथ दोस्तों शेयर करें, अपने सारे मित्रों को बताएं कि एक बहुत अच्छा रेगुलर लेक्चर यहाँ पे चल रहा है। सब्सक्राइब जरूर करें अगर आप सब्सक्राइबर नहीं है तो। एक व्हाट्सएप नंबर हमने आपके साथ शेयर कर रखे हैं, इस नंबर पे कभी भी आप पिंग करें, कोई डाउट हो पूछें pdf के लिए, anything and any time we are there to help you. Telegram पे भी अवेलेबल हैं और Telegram पे दोस्तों जो हमारे चैनल का नाम है वो है DigitalTyari, सेम एज यूट्यूब। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको सीधा chapter number three, that is modal. दोस्तों मॉडल क्या होता है? मॉडल वो सारे ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं, वो सारे हेल्पिंग वर्ब्स हैं जो हम यूज लेते हैं, जो एक मूड को बताते हैं। जैसे आपने कैन सुना है, कुड सुना है, शैल सुना है, शुड सुना है, और बहुत सारे स्टूडेंट्स को बहुत सारी डाउट्स रहती हैं। बहुत सारा डिटेल मॉडल के बारे में नहीं पढ़ के सीधा क्रिस्प हम आते हैं बुक पे। जो sp bakshi की बुक है बहुत अच्छे से मैनेज करी दोस्तों। टेंसेस दे दिया उसने, टेंसेस के बाद आपको पैसिव दे दिया, वॉइस दे दिया और अब मॉडल्स को समझा दिया। जो मोर जो जो, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जहां पे डाउट रहता है स्टूडेंट्स का, वो पहले ही क्लियर कर लिया। चलिए तो हम लिए चलते हैं आपको चैप्टर नंबर थ्री। शुरुआत करते हैं मे एंड माइट से। चलो दोस्तों एक एक चीज को मैं समझा दूंगा बहुत अच्छे से, बहुत आराम से, और आप भी एक एक बात को ध्यान रखिएगा। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं मे एंड माइट की। तो these modal auxiliary verb are used to express, क्या एक्सप्रेस करने के लिए आते हैं वो आपको पांच पॉइंट यहाँ पे गिवन है। सबसे पहला है दोस्तों possibility. It might rain, it may rain, दोनों ही पॉसिबिलिटी बता रहे हैं, जिसे हिंदी में कहते हैं हम शायद, शायद बारिश होगी, मे बी, मे बी कई बार कहा जाता है शायद के लिए, परहैप्स कहा जाता है शायद के लिए। तो it may rain और it might rain, अब दोनों ही पॉसिबिलिटी की बात कर रहा है। सेकंड कह रहा है दोस्तों he might go to Delhi tomorrow, he may go to Delhi tomorrow, दोनों ही परफेक्ट है, टुमारो की बात कर रहे हैं, पॉसिबिलिटी है उसकी, प्रोबेबिलिटी है, जाने की संभावना है, इसलिए हमने मे या माइट का प्रयोग किया है। You may fall, तुम ध्यान से चलो, गिर जाओगे तुम, इसलिए ध्यान से चलो। तो गिरने की संभावना है, जहां पॉसिबिलिटी है वहां मे लगाया है।
टीना सेड that, अब ध्यान रखने वाली बात है दोस्तों, पहले भी चैप्टर में आ चुकी है, सेड that अगर आ गया है तो आगे मे का प्रयोग वर्जित है, प्रोहिबिटेड है, मना है, नहीं कर सकते आप, आपको माइट का ही प्रयोग करना पड़ेगा। दैट मींस यहां जो माइट लगा है वो बिल्कुल सही है। Tina said that she might go there, वो वहां जा पाएगी, जा सकती है, ऐसा जाने की संभावना लग रही है। ये हमारी पहला बात आई पॉसिबिलिटी। परमिशन दोस्तों, परमिशन जब हम मांगते हैं तब हम मे से शुरू करते हैं। Yes may I come in, may I come in. दोस्तों can I come in, should I come in, सबके अलग अलग मीनिंग है, परमिशन नहीं है। Can I come in का मतलब है आप अपनी क्षमता की बात कर रहे हो, कैपेबिलिटी की बात कर रहे हो, एबिलिटी की बात कर रहे हो, वहां आता है कैन। शुड, क्या मुझे अंदर आना चाहिए, ऐसा होना चाहिए क्या? परमिशन के लिए बहुत सिंपल सा है, मे आई कम इन बोलते हैं या फिर please may I come in बोलते हैं। और बचपन से बोलते हैं दोस्तों, मुझे तो आज भी याद है बचपन में ऐसे हाथ करके बोलते थे, ma'am please may I come in, something like that. That means वहीं से हमको सिखाया जाता था। परमिशन के लिए जो वर्ड है दोस्तों that is may, may I come in. अब परमिट कर दिया गया है, वहां भी बेटर आंसर दोस्तों यही है, यू मे कम इन, तुम अंदर आ सकते हो, तुम्हें आने की अनुमति है, परमिट किया जाता है, परमिशन ग्रांटेड। तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों विश और प्रेयर। अगर आप विश कर रहे हो, किसी की दुआ कर रहे हो, प्रे कर रहे हो, भगवान से प्रार्थना कर रहे हो, तब आप मे का प्रयोग करते हो। और ये तो बहुत कॉमनली बोलते भी हैं दोस्तों, may you enjoy marital happiness. May you, तुम रहो, तुम करो, तुम क्या करो, एंजॉय करो, क्या चीज, मैरिटल, मैरिटल यानी रिलेटेड टू मैरिज, शादी, वेडिंग की बात कर रहा है। हैप्पीनेस, शादी के बाद जो खुशी मिलती है वो तुम एंजॉय करो, ऐसी मैं प्रार्थना करता हूं। मे यू लिव लॉन्ग, तुम बहुत लंबे जियो, ये भी मैं प्रार्थना करता हूं। तो आपने देखा पहला वाला था पॉसिबिलिटी की बात कर रहा था, दूसरा परमिशन की बात कर रहा था, और तीसरा दोस्तों विशेष की बात कर रहा है। चीजों को एक एक करके आराम समझें। चौथा नंबर दोस्तों पर्पस, कोई चीज के पीछे का पर्पस क्या है, कारण क्या है, उसके लिए भी मे का प्रयोग करते हैं। शी वर्क्स हार्ड, वह वर्क हार्ड करती है, वह बहुत मेहनत करती है, क्यों? सो that she may pass. ऐसा एक पर्पस है, किस चीज का पर्पस है कि वह पास हो सके, ऐसा एक पर्पस बना रखा है, कारण बता रखा है कि वह वर्क हार्ड करती है जिससे कि वो ऐसा कर सके। शी केम, अब दोस्तों ध्यान से देखिएगा, केम आया है पास्ट में तो ये भी माइट पास्ट में जाएगा। ये छोटे छोटे कीवर्ड्स को ध्यान रखिएगा, बहुत बेनिफिट मिलेगा। पांचवी दोस्तों रिमोट पॉसिबिलिटी। रिमोट पॉसिबिलिटी यानी जिसकी संभावनाएं कम हो जाती है, थोड़ा दूर चली जाती हैं। देखो यहां एक चीज बता दो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं, रिमोट का मतलब गलत निकालते हैं। दोस्तों रिमोट का मतलब होता है, जैसे हम, हम बचपन में कहते हैं, हम टीवी देख के आज भी कहते हैं यार रिमोट मुझे दे। Actually that is not remote, that is remote control.
रिमोट का मतलब होता है दूर, रिमोट यानी फार, रिमोट एरिया सुना है कभी, far area actually. Remote control, दूर से आप टीवी को कंट्रोल कर रहे हो। सो जो आपके हाथ में है वो रिमोट नहीं है, दैट इज रिमोट कंट्रोल. तो ये छोटी छोटी चीजें हैं दोस्तों इंग्लिश के बारे में, हमने बहुत कॉमनली यूज ले ली है। घर की मम्मियां यही बोलती हैं कि रिमोट दे दे, बट एक्चुअली जब आप चीजों को जानते हैं आप चीजों को सही कर सकते हैं। यहां वो कह रहा है रिमोट पॉसिबिलिटी। दोस्तों रिमोट पॉसिबिलिटी यानी जिसकी फार पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी की संभावनाएं कम है, जैसे इट माइट रेन. अब यहां पे कह दिया कि might is used in place of may to express remote possibility. अगर पॉसिबिलिटी कम है, संभावना कम है, वहां हम माइट का प्रयोग करेंगे जिसकी पॉसिबिलिटी कम है, रिमोट है, ज्यादा दूर है possibility. He might be sleeping now, शायद सो रहा होगा, मतलब पक्का नहीं है, सो भी सकता है नहीं भी सकता है, अब चांसेस कम है, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा है कि शायद सो रहा होगा। इन सारी बातों को कहने के लिए he might be sleeping. So आपको मेरी बात समझ आ रही होंगी, चीजें आप समझ रहे होंगे। एक चीज हमेशा याद रखिए, वॉइस में मैंने बताया था आपको, मॉडल के साथ नियम यही है दोस्तों, मॉडल प्लस वी वन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का तो प्रयोग करना ही करना है। तो ये सारी चीजें आपको समझ आ रही होंगी। धीरे धीरे और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नॉर्मली अब ध्यान से देखिएगा, मैं जो बात पढ़ रहा हूं वो अच्छे से आप ध्यान से देखिएगा, बुक में एज इट इज है और वो एज इट इज लाइन आपके लिए पढ़ रहा हूं। Normally both may and might can be used to express possibility present and future. Present की और फ्यूचर की कोई भी पॉसिबिलिटी की बात करते हो तो मे और माइट का प्रयोग दोनों का होता है। यही एक कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को रहता है कि माइट हमेशा पास्ट में हो, ऐसा जरूरी नहीं है। मे का सेकेंड फॉर्म माइट है, that is different thing all together, but present और फ्यूचर की पॉसिबिलिटी के लिए मे और माइट दोनों का प्रयोग किया जा सकता है। हाउएवर आगे अगर हम देखें कि might is used when the reporting verb is in the past. जैसे मैंने थोड़ी देर पहले भी कहा, शुरुआत अगर पास्ट से हो गई तो फिर माइट का ही प्रयोग करोगे। रिपोर्टिंग स्पीच अगर पार्ट पास्ट में है तो आगे वाला सेंटेंस पास्ट यानी कि माइट का ही प्रयोग होगा, वहां मे नहीं आएगा। सो प्रेजेंट और फ्यूचर में मे और माइट दोनों आ सकते हैं, पास्ट में मे नहीं आ सकता है। इतनी बात क्लियर करी है इस किताब ने। एग्जाम्पल दिए हैं उन्होंने कि भैया सेंटेंस नंबर फोर्थ वो ए और बी डी में आप देख लेंगे। यहां पे हम देखते हैं एक और पांचवा नियम, मे छठा नियम, मे और मे माइट हैव, मतलब मे हैव माइट हैव का प्रयोग कब करेंगे। अच्छा एक चीज हमेशा मैंने थोड़ी देर पहले ही बताई कि भाई मे के बाद आपको फर्स्ट फॉर्म ही लगाना है, तो मे बी, अब मे बी के बाद थर्ड फॉर्म लगाओ, मे बी के बाद I N G लगाओ, आपकी इच्छा, ये दो जनरली आते हैं। मे हैव थर्ड फॉर्म ही आएगा, माइट हैव थर्ड फॉर्म ही आएगा। मे के बाद जो हैव आया है वो फर्स्ट फॉर्म मिल गया हमें। चलिए यहां देखते हैं हम, they are used to express possibility. ध्यान से देखिएगा, मे और माइट हैव के बारे में है।
Desirability relating to the past action. ऐसा शायद हुआ होगा, कोई भी चीज पास्ट में ऐसा हुआ होगा, ये कभी दिखाने का अगर हो, संभावना उसकी दिखानी हो, डिजायरेबल, काश ऐसा हुआ होता, वो भी केस दिखाना होता, दोनों ही केस में हम मे हैव या माइट हैव का प्रयोग करेंगे। जैसे he might have left yesterday, यार वो तो कल ही चला गया होगा, ऐसा कुछ कहना है। He might have failed, वो शायद फेल हो गया होगा। Better you might not have revealed the secret, काश तुमने रिवील नहीं किया होता, मतलब कर तो चुका है वो, लेकिन बेटर अच्छा होता, बेहतर होता कि तुमने रिवील नहीं किया होता। रिवील का मतलब है रहस्योद्घाटन, राज खोलना, वो अगर आपने नहीं किया होता। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं। अब आपको जैसे फॉर एग्जांपल इसने क्या देखा है, sometimes may might have give the opposite sense of the action, यानी सीक्रेट रिवील हो चुका है और काश ये नहीं हुआ होता, मतलब opposite sense of the action बताने में इसका प्रयोग किया जा सकता है। तो यहाँ पे थ्योरी पार्ट कंप्लीट हो गया। मेरा एक सिंपल सा थ्योरी है कि आप लोगों की थ्योरी स्ट्रांग होनी चाहिए। अगर थ्योरी स्ट्रांग हो जाती है तो प्रैक्टिकल बहुत मजा आता है। कंपटीशन एग्जाम में दोनों का बराबर रोल है। थ्योरी को स्ट्रांग करो, क्वालिटी, प्रैक्टिकल यानी क्वेश्चंस, क्वांटिटी, वहां तो नंबर बढ़ा दो खूब सारे। बहुत सिंपल सी बात कही दोस्तों, क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों के बीच में ऐसा तालमेल कि अगर आपकी थ्योरी क्वालिटी वाली होगी और प्रैक्टिस अगर क्वांटिटी वाली होगी, आपको कंपटीशन में तो कोई भी नहीं रोक पाएगा। चलिए सीधा लिए चलता हूं आपको क्वेश्चन पे। वर्कबुक एक्सरसाइज ए, और ए में भी दोस्तों स्टार्टिंग हुआ है मे एंड माइट से, जिसका थ्योरी अभी हमने पढ़ा है, उसको अच्छे से सॉल्व करते हैं। एक एक क्वेश्चन को देखेगा। शी एक्सपेक्ट्स, अब ध्यान से देखेगा, एक्सपेक्टेशन है, आशा है, उम्मीद है, ऐसा होना चाहिए, पॉसिबिलिटी की बात कर रहा है। दैट हर सन, उसका सन क्या करेगा, कैन रिटर्न में तो आ सकता है, मे रिटर्न, शुड रिटर्न, दोस्तों मे रिटर्न हो जाएगा। मतलब वो एक्सपेक्ट कर रही है, आशा कर रही है कि उसका बेटा शायद लौट के आए, पॉसिबिलिटी है। इफ वी रिक्वेस्ट, अगर हम उसे रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हम उसको रिक्वेस्ट करते हैं, she must give, अगर रिक्वेस्ट करेंगे तो देना ही पड़ेगा, ऐसा तो नहीं कह सकते। माइट गिव, क्योंकि कैन तो दे सकती है, नहीं आएगा, इसमें बी आएगा। सो पहले का आंसर भी बी हो गया दोस्तों, दूसरे का आंसर भी बी हो गया। इट इज पॉसिबल, ऐसी संभावना है, फिर से ध्यान से देखिए, संभावना है किस चीज की, Marlowe dash plays for Shakespeare. अब दोस्तों ध्यान से देखिएगा, अगर मैरलो और शेक्सपियर अभी के होते तो हम अभी की बात करते, ऐसी संभावना है कि ऐसा हुआ होगा पास्ट में। अब ध्यान से देखिएगा, माइट हैव रिटर्न, अभी कुछ देर पहले जो हमने थ्योरी देखी थी उसमें यह देखा था कि पास्ट की पॉसिबिलिटी अगर बतानी हो आपको, ऐसा हुआ होगा शायद, ऐसा कब बताना हो आपको, तो आप हमेशा might plus have plus V three का प्रयोग करते हैं।
All felt, question number fourth में एक बहुत अच्छी लाइन यहां पे मिली, और यही छोटे पॉइंट्स है ना दोस्तों, यहां अगर आपने ध्यान नहीं दिया ना, देखो क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन से ही ढूंढ के निकालना होता है, वो कीवर्ड अगर आपके नजर में आ जाता है तो उसके बाद तो काम आसान हो जाता है। सो ऑल फेल्ट, सभी को लगा, लगा यानी पास्ट में लगा, पास्ट देख लीजिए एक ही हो सकता है, माइट बी अ चीट, वो चीट हो सकता है, मे आ रहा है, लेकिन ऑल फील दैट, अगर सबका फील होता प्रेजेंट में तो शायद मे को भी हम यूज ले सकते थे। I go out asked her son, उसके बच्चे ने उससे पूछा, परमिशन मांगी, परमिशन याद होगा आपको दोस्तों, मे बिल्कुल सही सोचा आपने, मे आई गो आउट, क्या मैं बाहर चला जाऊं, परमिशन मांग रहा है बच्चा, बच्चे की मां ने वापस देखो क्या रिप्लाई किया है, यस you may गो। अब ध्यान से देखेगा, चूंकि अभी हमारे पास कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं है, आगे और पीछे कुछ लिखा हुआ नहीं है, तो इन तीनों में से सबसे अप्रोप्रिएट इसे भी मान लिया। एक्सरसाइज और मे और माइट गया तो शायद हमने दिमाग उससे भी चला लिया। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है दोस्तों, ग्रामेटिकली ये भी गलत नहीं है। अगर आप किसी से कोई सजेशन कह रहे हो और फिर अगला सजेशन, हाँ यार तुम्हें जाना चाहिए, हाँ यार तुम्हें जाना चाहिए, यस यू शुड गो, अभी हिंदी में तो शुड गो तो आएगा ही आएगा, यानी ये भी राइट होता, तुम्हें तो जाना ही चाहिए, मतलब तुम्हें जाना पड़ेगा, तुम्हारे जाने से ही काम बनेगा, ऐसा अगर कहना है तो क्या होगा, मस्ट गो। यानी लॉजिकली ग्रामेटिकली मेरा मानना है तीनों ही सही आंसर थे, लेकिन चूंकि कॉन्टेक्स्ट नहीं गिवन था तो जनरली परमिशन की बात होती है और परमिशन का रिप्लाई परमिशन का होता है, इसलिए हमने यहां पे बी लगाया, अदरवाइज तीनों ही संभव आंसर थे। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं दोस्तों। द सन आस्क्ड, सन ने पूछा, पास्ट में हो गया, कैन लगा नहीं सकते, मे लगा नहीं सकते, काम खत्म हो गया। ये छोटी सी ट्रिक, इसमें कहीं कैन कुड मतलब कहीं भी मॉडल्स काम नहीं आया हमारे, सिंपल सा एक लॉजिक काम आया दोस्तों कि अगर सन ने आस्क किया है पास्ट में, अभी हमने पढ़ा भी था कि अगर आपका रिपोर्टिंग स्पीच जो है वो दोस्तों अगर पास्ट का है तो आपका रिपोर्टेड वर्ब में माइट का प्रयोग होगा, फिर वहां मे का प्रयोग नहीं कर सकते हो। यानी क्लियर हो गया, if he might go out. चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। आपको यहां पे क्वेश्चन नंबर एट में ऐसा लग रहा हो कि अवर किंग लिव लॉन्ग, यानी हमारा जो राजा है चिरायु हो शतायु हो, लंबा जिए, आप आशा, आप उसके लिए विश कर रहे हैं। आप अगर विश करते हैं दोस्तों तो फिर उसके लिए आता है may our king live long. मेरी बात आराम से एक एक करके ध्यान से समझिए। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, वी ईट, हम खाते हैं, क्यों खाते हैं? दैट वी डैश लिव, हम जिंदा रहें प्रेजेंट में, मतलब पॉसिबिलिटी कम थोड़ी करनी है कि माइट शायद जिंदा रहेंगे यार, नहीं, हम खाते हैं जिससे हम जिंदा रहें, में आ जाएगा।
Last question, question number 10 देखिए दोस्तों, ही वेंट there, वो वहां गया, सो that, जिससे कि क्या दोस्तों, वो गया यानी पास्ट में, वापस पास्ट चाहिए, ही माइट बोरो मनी, वो इसलिए गया क्योंकि वो मांग सके, पास्ट की बात हो रही है। तो यहां हमने देखा दोस्तों एक बहुत अच्छे से मे और माइट। चलिए सीधा लिए चलता हूं आपको, चैप्टर नंबर 3 चल रहा है दोस्तों Modals, और Modals में हम लोग पढ़ रहे हैं पहली एक्सरसाइज, एक्सरसाइज ए, और ए के अंदर सेकंड पार्ट है दोस्तों शुड का। तो आगे बढ़ें उससे पहले अगर आपको अच्छा लगेगा बाद में लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, वही हमारा एनर्जी बूस्टर है। जितने ज्यादा लाइक्स हम अपने वीडियो पे देखते हैं, एक बहुत सिंपल सी बात दोस्तों, आपको भी कोई अगर लाइक करता है और ऐसा वो बताता है, पता चलता है आपको, तो कितनी एनर्जी बढ़ जाती है, दुगने जोश से आप काम करते हैं। तो लाइक जरूर करिए, शेयर करिए दोस्तों, अपने मित्रों को बताइए कि एक बहुत अच्छी चीज हम यहाँ देख रहे हैं। और तीसरा दोस्तों सब्सक्राइब्स, अगर आप अभी तक सब्सक्राइबर नहीं हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए दोस्तों, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। व्हाट्सएप पे अवेलेबल है, कभी कोई डाउट हो फोन नंबर मैंने व्हाट्सएप के आपको साथ शेयर कर दिया DigitalTyari के, ये फोन नंबर है आपके पास, जरूर आप काम कर सकते हैं। चलिए सीधा लिए चलता हूं मैं आपको एक्सरसाइज पे। चलो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे शुड की, और शुड के बारे में दे रखा है कि शुड का प्रयोग कहां किया जा सकता है। चलिए देखते हैं। सबसे पहली चीज दोस्तों, शुड का मतलब है ड्यूटी या ऑब्लिगेशन। आपकी ड्यूटी है, आप ऑब्लाइज्ड, आपको करना ही है, करना चाहिए ऐसा, उसके केस में हम लोग यहाँ पे शुड का प्रयोग करते हैं। तो इसने एग्जाम्पल दे रखा है, you should stand by your brother. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड आता है दोस्तों यहाँ पे। पहली चीज तो मैंने आपको बता दिया शुड, तो शुड का मोटा मोटा जो अर्थ आपको समझ आएगा शुड का, वो है दोस्तों चाहिए, मतलब मुझे ये खाना खाना नहीं चाहिए, पीना चाहने वाला चाहिए नहीं, ये काम करना चाहिए, ऐसा होना चाहिए वाला चाहिए, पहली बात। दूसरा यहाँ पे जो आए दोस्तों स्टैंड बाय, ये वर्ड आपको कई जगह पे मिलेगा। स्टैंड और बाय अलग अलग हैं, स्टैंड बाय एक साथ साथ है, दोनों में क्या डिफरेंस है वो समझते हैं। जब हमारे स्टैंड और बाय अलग अलग हैं, दोनों में डिफरेंस है, स्टैंड अलग है, बाय अलग है, उस केस में इसका मतलब है कि मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं, तुम्हारी तरफ खड़ा हूं, जब भी तुम प्रॉब्लम में आओगे मैं तुम्हारी साइड लूंगा। इसका मतलब ये नहीं कि तुम, मैं यहां खड़ा हूं फिजिकली तुम मेरे पास में खड़े हो, मेरी साइड में हो, मेरी, मेरे पक्ष में बात करोगे, that is I stand by you, I will stand by you, मतलब मैं तुम्हारे साथ, तुम्हारे पीछे, तुम्हारे लिए हमेशा खड़ा हूं। स्टैंड बाय, स्टैंड बाय का मतलब होता है दो तीन अलग अलग जगह पे, जैसे स्टैंड बाय, हाँ ठीक है, उसको एज सब्स्टिट्यूट वहां पे अवेलेबल है, स्टैंड बाय है, स्टैंड बाय का मतलब है सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है। जब हम गाड़ी चला रहे होते हैं और गाड़ी के पीछे, यूं कह दीजिए कार में, कार के पीछे स्टेपनी होती है, और जब पुराने जमाने में प्रिया चलती थी तो उसमें सीट के पीछे एक स्टेपनी लगी थी। स्टेपनी क्या है दोस्तों?
एक्चुअली एक स्टैंड बाय है। स्टैंड बाय का मतलब है वहां नहीं तो फिर इसके लिए ये तैयार है। तो ये कह रहा है कि I should stand by, you should stand by your brother, तुम्हारे भाई की साइड लेनी चाहिए तुम्हें, you should stand by. दूसरा कह रहा है I should leave now, अब मुझे जाना चाहिए, अब मेरे को बस मेरे को लगता है कि मेरा काम हो गया है, I should, मुझे जाना चाहिए। तीसरा, प्रोमिसेस शुड बी केप्ट, ऐसा होना चाहिए, ये ड्यूटी है, ये ऑब्लिगेशन है, हमें ऐसा करना ही चाहिए। क्या करना चाहिए दोस्तों? हमें प्रोमिसेस को रखना चाहिए। प्रोमिसेस को रखने का मतलब क्या है? तोड़ना नहीं चाहिए, जो वादा किया है वो निभाना पड़ेगा। चौथे नंबर पे लिखा हुआ है he should be present here, यार उसको यहां होना चाहिए था, ये उसकी ड्यूटी है, ये उसका कार्य है, उसको यहां पे होना चाहिए था। He should be present here, be यानी होना, प्रेजेंट यानी उपस्थित, उसे यहां उपस्थित होना चाहिए था। ये हमने पहला रूल देखा दोस्तों, शुड का प्रयोग जब ड्यूटी के रूप में करते हैं तब। दूसरा दोस्तों फ्यूचर इन द पास्ट, ध्यान से देखेगा, future in the past. Future in the past का मतलब क्या होता है, आ, उसको ऐसे समझिएगा, मैं कहानी सुना रहा हूं आपको और कहानी के अंदर राजा ने रानी से कुछ कहा कि राजा ने कहा कि हम वहां जाएंगे फ्यूचर में, लेकिन ये पूरी कहानी कब की है? पास्ट की। सो पास्ट के अंदर जो फ्यूचर रहा होगा, आई टोल्ड हिम, मैंने उसे कहा था आई शुड गो देयर, मैं वहां जाऊंगा, यहां पे जाना चाहिए नहीं आया है, मैं जाऊंगा, लेकिन कब? ऐसा पास्ट में कहा था, इस कारण से शुड आ गया। Did I not tell you, क्या मैंने तुम्हें नहीं बताया पास्ट में कि यार मैं क्वालिफाई हो गया, मतलब हो जाऊंगा फ्यूचर में। सो पास्ट की बात के अंदर जब हमने फ्यूचर के बारे में कहा होगा, उसको एक सेंटेंस में लिखने के लिए फ्यूचर इन द पास्ट, मैंने जो कहानी का एग्जाम्पल दिया उसको शायद क्लियर हो गया होगा। तीसरा पर्पस है, पर्पस है और उसमें भी ये लेस्ट वाला नियम याद रख लीजिएगा दोस्तों, हमेशा याद रखिएगा, लेस्ट के साथ अगर कोई हेल्पिंग वर्ब, कोई मॉडल आ सकता है, शुड है, कैन, कुड, विल, वुड सब गलत है, मे, माइट कुछ नहीं आ सकता, सिर्फ एक आ सकता है दोस्तों, लेस्ट एक तरह का हमारा कंजंक्शन है और उसके साथ जो हेल्पिंग वर्ब या मॉडल लगेगा दोस्तों वो शुड रहेगा। हिंदी अर्थ क्या है लेस्ट शुड का? हिंदी अर्थ है नहीं तो, अगर नहीं तो। कैसे? Walk carefully lest you should fall, अरे ध्यान से चलो तुम, लेस यू शुड फॉल, नहीं तो, नहीं तो क्या हो जाएगा दोस्तों, गिर जाओगे। कंडीशन, अगर ऐसी कंडीशन होती तो शुड यू वर्क हार्ड, अगर तुम ये ने काम किया होता, you will get success. Should is used in the sense of if, बहुत क्लियरली उसने बता रखा है। कभी कभी शुड का प्रयोग इफ के रूप में, कंडीशन के रूप में आता है, वो यहां समझाया गया है इफ के रूप में।
आखिरी चीज हम पढ़ लेते हैं दोस्तों, पांच नंबर में दे रखी है इसमें शुड हैव। अब शुड हैव का प्रयोग कब करते हैं? This form is used to express obligation in the past. पुराना ऑब्लिगेशन, ऐसा पहला हो गया होगा, पहला पहला हो, हो देखो आगे क्या लिखा हुआ है, non performance of the action, यानी एक्शन हुआ नहीं, ऐसा हो जाना चाहिए था ऑब्लिगेशन के रूप में पास्ट में, ऐसा पहले ही हो जाना चाहिए था यार, क्यों नहीं किया अभी तक भी। एग्जाम्पल के तौर पे, you should have stood by your brother, तुम्हारे भाई के लिए तुम्हें खड़ा होना चाहिए था, तुम खड़े ही नहीं हुए। You should have left a message, तुमने यार एक मैसेज दे दिया होता मैं आ जाता, तुमने दिया ही नहीं, पास्ट की बात है। You should have been present at the party, party में तुम्हें प्रेजेंट होना चाहिए था, तुम हुए ही नहीं। और लास्ट दोस्तों, my brother should have replied politely, मेरे भाई ने तुम्हें पोलाइटली दिया होना चाहिए था, वो नहीं दिया। सो, कोई भी ऐसी ऑब्लिगेशन जो पास्ट की है वहां हमें शुड हैव का प्रयोग करना है। अभी की कोई बात है तो शुड की बात करनी है। तो यहां हमने देखा दोस्तों शुड का प्रयोग कैसे किया जाता है किसी भी वाक्य में। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है दोस्तों, और ये मॉडल्स मैं फिर कहूंगा आपको बहुत क्रूशियल हैं, बहुत क्रिटिकल हैं किसी भी कंपटीशन एग्जाम के लिए। सीधा लिए चलता हूं आपको यहां पे। चलिए शुड में देखिए, शी एडवाइज्ड दैट, उसने पहले एडवाइस दी, कब पहले, किस बात की advice the? That I should curtail expenditure, expenditure यानी खर्चा, कर्टेल यानी कम करना, भाई मुझे कम कर लेने चाहिए, ऐसा उसने एडवाइस दी पास्ट में, यानी यहां पे क्या आ जाएगा दोस्तों, पास्ट के हिसाब से आ जाएगा शुड। दूसरा देखिए दोस्तों, you dash him that gambling would ruin him, gambling जो है वो रुइन यानी तबाह कर देगी। अब इसमें हमें देखना है शुड वार्न हिम या शुड हैव वार्न्ड हिम. यहां पे अगर मैं सेंटेंस को ध्यान से देखूं, वैसे देखा जाए तो दोनों आ सकते हैं, क्योंकि शुड वार्न तुम ऐसा वार्न करना चाहिए, लेकिन दोस्तों यहां पे देखिए क्या लिखा है, यहां लिखा है कि यार वो उसको कर देगी यानी पास्ट में, यार तुमने काश उसे पहले बता दिया होता, शुड हैव वार्न्ड, उसको पहले से वार्निंग दे दी होती कि बर्बाद कर देगी गैम्बलिंग तुमको। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए साहब, we enjoyed the movie, past में, काश तुम भी होते, you should have been there, मतलब हमने मूवी एंजॉय करी पास्ट में और काश तुम भी वहां होते, ऐसी चीज जो नहीं हुई होनी चाहिए थी, पुरानी बात, शुड हैव आ जाएगा। Should you work hard you will pass. अब मुझे लगता है इसमें तो कोई बहुत जरा टफ है भी नहीं चीजें समझने की। यहाँ जो शुड आया है वो इफ के फॉर्मेट वाला है, ऐसा एग्जाम्पल भी हम लोग कर चुके हैं तो बहुत ज्यादा टफ नहीं है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, आई टोल्ड हिम, पास्ट में मैंने उसको बता दिया क्या, आई लिव नेक्स्ट डे, यानी देखो ध्यान से, अगर आपको याद हो तो एक बात आई थी future in the past. Past में उसको मैंने बता दिया कि मैं कल जाने वाला हूं फ्यूचर में, यानी पास्ट का फ्यूचर यानी क्या आ जाएगा शुड। तो एक एक करके हमने देखा दोस्तों, सारी के सारी क्वेश्चन विद एग्जाम्पल समझ आ गया। Last question number 16, make haste lest, और लेस्ट के साथ आपको याद है क्या होता है, शुड गेट लेट। भैया मेक हेस्ट, क्या लाइन कह रही है ये? हेस्ट यानी जल्दी करो, मेक हेस्ट जल्दी करो, क्यों? Lest you should get late, नहीं तो लेट हो जाओगे। ये बहुत सारी चीजें हमने देखी। सो, यहां हमने देखा दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, शुड को कैसे यूज लेना है सेंटेंसेस में। चैप्टर जो है दोस्तों आ, हमारा सेकंड चल रहा है, थर्ड चल रहा है, और थर्ड जो चैप्टर मॉडल है उसकी पहली एक्सरसाइज और आगे बढ़ती है। चलिए मैं सीधा आपको लिए चलता हूं दोस्तों। यहाँ जो लिखा है, लाइक करना है आपको, शेयर करना है आपको, सब्सक्राइब भी करना है। अच्छा लगे लाइक करिए, जरूर करिए, शेयर करिए, दोस्तों को बताइए। और अगर आप सब्सक्राइबर नहीं हैं तो सब्सक्राइबर सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए व्हाट्सएप नंबर हमने आपके साथ शेयर कर लिए हैं, कभी कोई डाउट आती है, वैसे यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी बुक पड़ी। उसके साथ साथ दोस्तों अगर आपको कभी भी चाहिए तो यहाँ नीचे की तरफ अगर आप जाते हैं तो कमेंट बॉक्स है, जहां आप जो डाउट पूछना चाहें, जैसा डाउट पूछना चाहें वहीं पब्लिकली पूछ ले, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके अलावा कहीं आपको लगता है कि कुछ चीज नहीं समझ में आई है, वो आप कर सकते हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको नहीं आ रही चीजें समझ में, pdf नहीं मिल पा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्टली हमसे कांटेक्ट करिए। ये हमारा फोन नंबर है, यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर आपके सामने है। चलिए सीधा लिए चलता हूं मैं आपको थर्ड चैप्टर Modals में आगे की तरफ। यहां हम दोस्तों पढ़ने वाले हैं आज मस्ट को। ध्यान से देखिएगा, मस्ट क्या एक्सप्रेस करता है वो समझना है। नेसेसिटी और obligation in place of should. Should से एक और लेवल अप है, मतलब अगर आपको नेसेसिटी है, जरूरत है, जरूरी है, करना ही है, कोई काम आपकी ऑब्लिगेशन है, तो शुड से एक लेवल, शुड मतलब तुम्हें ये काम करना चाहिए, मस्ट तुम्हें करना ही पड़ेगा, मतलब आपने उसका डिग्री, उसका लेवल रेज कर दिया है। तो अगर मैं कहूं यू मस्ट फॉलो इंस्ट्रक्शन का मतलब क्या होगा कि आपको इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने ही हैं, कुछ भी हो जाए। यू मस्ट लीव नाउ, तुम्हें चले जाना चाहिए, मतलब तुम्हें जाना ही पड़ेगा, कुछ भी कर लो तुम आगे, मतलब तुम्हें जाना ही पड़ेगा। सो आप एक बात को समझिए, अगर नेसेसिटी है, ऑब्लिगेशन है, शुड से बेटर वर्ड, शुड से एक डिग्री ऊपर की बात करूं तो वो रहेगा दोस्तों मस्ट। दूसरा यूज बी नंबर पे दे रखा है दोस्तों, order of the speaker. Order of the speaker का मतलब है आपने किसी चीज को ऑर्डर देके कहा है, you must not leave now, तुम्हें तो जाना ही नहीं है। एक तरह से एक निर्देश दिया गया है, आदेश दिया गया है। दूसरा कह रहा है they must not play here, उनको यहां खेलना ही नहीं चाहिए। तो दोनों चीजें दोस्तों ऑर्डर के रूप में है, बहुत ज्यादा फोर्सफुली कही गई है। ये हमारा सेकंड हो गया दोस्तों। तीसरे नंबर पे आती है स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी।
मे शायद ऐसा होगा, ऐसा होगा ही होगा, मतलब आप समझ लें लेवल को बढ़ा दिया हमने, रेज कर दिया। हम ये देख पा रहे हैं दोस्तों जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं हमारा लेवल बढ़ते जा रहा है, डिग्री बढ़ते जा रही है, इंटेंसिफाई होते जा रही है चीजें। जैसे इट इज टेन, दस बज चुके हैं, इट इज टेन का मतलब यहाँ पे सामने कोई दस नहीं पड़े, आप टाइम की बात कर रहे हैं, इट इज टेन, यार घड़ी में देखा टेन बज गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। The teacher must be in the class, teacher तो क्लास में होगी होगी। तो आपने क्या किया, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी मे बी की जगह मस्ट भी कर दिया। आपको समझ आ गई होगी मेरी बात एक्सप्रेशन से भी। She must be working in the office now, वो अभी तो ऑफिस में ही काम कर रही होगी। मतलब आपने कोई नजारा देखा, कोई टाइम देखा, कोई चीज देखी और आपने कह दिया यार ये तो ऐसा ऐसा हो रहा होगा। So in both the cases जब हमारी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी होती है हम मे से भी बेटर मस्ट का प्रयोग करते हैं। डिटर्मिनेशन दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डिटर्मिनेशन का मतलब है अगर आपको आत्मविश्वास है, अगर आप बहुत ज्यादा दृढ़ संकल्पित हैं कि मुझे ये करना ही करना है, आई मस्ट डू इट बोलते हैं, वैसा ही कुछ कहा है दोस्तों, आई मस्ट हेल्पिंग। मतलब आपने देखा जैसे जैसे यहाँ इंटेंसिटी को ही बढ़ाया गया है। डिडक्शन या इन्फरेंस का मतलब समझिएगा, आप कोई इन्फर कर रहे हो, डिडक्ट कर रहे हो, ऐसा हुआ होगा शायद, आपको कोई चीज नजर आई, आप सीआईडी प्रोग्राम देख रहे हैं, आप कोई भी ऐसी यार ये ऐसा हुआ होगा, मतलब आपका डिडक्शन, इन्फरेंस, कोई भी चीज को देखने के बाद जो उसको कंक्लूड करते हैं, उसका निष्कर्ष निकालते हैं, इन्फर करते हैं, उसको कहते हैं deduction, inference. He has a big house, he must be rich. आपने उसका घर देखा, बहुत बड़ा घर है, वो क्या होगा दोस्तों, अमीर होगा, ऐसा कहना चाह रहे हैं। ठीक उसी प्रकार से he reads, she reads a lot, बहुत पढ़ती है यार, she must be learned, वो तो लर्नेड होगी। मतलब आपने क्या किया, डिडक्शन किया, इन्फरेंस निकाला, एक सेंटेंस से बताया कि वो ऐसा होगा, एक सेंटेंस से बताया कि वो ऐसा होना चाहिए उसे। छह नंबर पे मस्ट के आखिरी पे आते हैं दोस्तों, मस्ट प्लस हैव दे रखा है। This form is used for a past action और situation indicating non performance action. मतलब आप ऐसा कोई कार्य है यार जो होना चाहिए था पास्ट में, नहीं हो पाया है, उस केस में आप क्या करते हैं, मस्ट हैव का प्रयोग करते हैं। आपको मेरी बात समझ आ रही होगी। मस्ट हैव का मतलब हो गया एक ऐसा पास्ट एक्शन या सिचुएशन जो इंडिकेट करता है नॉन परफॉर्मेंस, नहीं हुआ वो एक्शन। जैसे you must have followed instruction, तुमने यार ये इंस्ट्रक्शन फॉलो करने चाहिए थे, तुमने नहीं किए, नॉन परफॉर्मेंस। ध्यान से देखिएगा, you must have left then, उनको छोड़ देना चाहिए था, छोड़ा नहीं, यही तुमने गलती करी। You must have helped him, तुमने यार तुम्हें हेल्प करनी चाहिए थी, मतलब ये नहीं कह रहा है कि तुमने हेल्प की होगी, यू मस्ट हैव हेल्प का मतलब यार तुम्हें करनी चाहिए थी जो तुमने नहीं की, non performance of the action. चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ऑट टू पांच नंबर पे आता है। ऑट टू को कैसे एक्सप्रेस करें, कहां कहां ऑट टू लगाएं। ड्यूटी होती है, मॉरल ऑब्लिगेशन है, normally use for should and must when there is a strong sense of moral duty, advice, indication of correct action. अब मेरी बात को समझिएगा, हम मे पे थे, शुड पे आए, शुड के बाद मस्ट पे आए और मस्ट के बाद ऑट टू। मतलब आपने धीरे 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 लेवल इंक्रीज कर दिया, इंटेंसिटी बढ़ा दी, स्ट्रॉन्ग कर दिया उसे, तब धीरे धीरे हम ऑट टू पे आते हैं। मतलब ये बहुत ही strong sense of moral duty advice की बात है, तुम्हें ये करना ही चाहिए, ऐसा अगर कुछ भी कह रहे हो आप तो ऑट टू आएगा। कैसे आएगा? You ought to serve your motherland, तुम्हारी मातृभूमि को तुम्हें करना ही है, ऐसा कह रहे हो। You ought not to take fatty food, बहुत फैटी फूड तुम्हें खाना ही नहीं चाहिए भैया, फैटी खाओगे फैट हो जाओगे, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, मतलब आप स्ट्रांगली उससे कह रहे हैं कि तुम्हें नहीं करना चाहिए। You ought to take food before leaving, तुम्हें जाने से पहले खाना तो खा ही लेना चाहिए। ऑट टू, ऑट टू का मतलब है जब आप बहुत स्ट्रॉन्ग सेंस के साथ कहते हो। तो मुझे अब लग रहा है दोस्तों, जहां जहां जितने सारे स्टूडेंट्स बैठे हैं, अगर ये चैप्टर Modals वाला उनको डाउट था, अब ये धीरे धीरे डाउट क्लियर हो जाएंगी और चीजें बहुत स्मूथ हो जाएंगी। आखिरी चीज इसमें पढ़ते हैं दोस्तों, ought to have. Ought to have कब आता है? This construction is used in relation to past action और duty that was not fulfilled और an action that was neglected in past. जैसा हमने अभी थोड़ी देर पहले मस्ट हैव में कहा, ठीक वैसा ही ऑट टू हैव है, लेकिन वही और उसकी स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, स्ट्रॉन्गनेस बढ़ जाती है और ज्यादा डिटर्मिनेशन से वो बात निकल के आती है। You ought to have taken care of your wife, तुम्हारी वाइफ का तुम्हें ध्यान रखना चाहिए था। मस्ट हैव से भी यही सेंटेंस बनता है, लेकिन एक लेवल और आगे बढ़ाना है तो ऑट टू हैव लगाना है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। You ought to have served your parents, you ought to have been present at the wedding of his friend, उसके मित्र की वेडिंग यानी शादी में तुम्हें उपस्थित होना चाहिए था। You ought not to have smoked in the bus, तुम्हें बस में स्मोक नहीं करना चाहिए था, जो तुमने किया, तुमने इस बात को इग्नोर किया, कोई भी चीज को नेग्लेक्ट किया पास्ट में, वो नहीं करना चाहिए। तो हमने यहां देखा दोस्तों, सिर्फ लेवल रेज होता है, बाकी मीनिंग सेम था मस्ट और ऑट टू के अंदर, सिर्फ लेवल इंक्रीज हुआ। तो यही आपको समझने की जरूरत है, यही सबसे इंपॉर्टेंट है। कई बार वो लेवल उसके आसपास के सेंटेंस, आसपास के वर्ड से पता चलेगा, और नहीं तो फिर ऑप्शन से क्लियर हो जाएगा। सीधा लिए चलता हूं दोस्तों एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज जो हमारी ए एक्सरसाइज है उसका एंडिंग है, क्योंकि 25 क्वेश्चंस है उसके अंदर, इसी वीडियो में आपको दिखा देंगे और नेक्स्ट एक्सरसाइज नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगी आपको। चलिए दोस्तों लिए चलता हूं। शी डैश वर्क हार्ड। अब देखो एक चीज तो मुझे क्लियर हो गई दोस्तों, हैव आया है। मेरा एक नियम आपको अच्छे से याद होगा जो अंग्रेजी का नियम है लेकिन बनाया मैंने है। हैव के बाद तो कुछ भी हो जाए वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी है, वर्कड होता तो दिमाग लगाते, मस्ट हैव तो खत्म हो गया। अब लॉजिक आप देखिएगा, if she wants to top the merit list, अगर आप मेरिट लिस्ट को टॉप करना चाह रहे हो, ग्रामेटिकली ये भी सही है और ये भी सही है ग्रामर की दृष्टि से, लेकिन ग्रामर के साथ अगर लॉजिक को अगर आप फिट कर देते हो तो ऑब्वियसली आप ये नहीं कहोगे कि उसको कहा हार्डवर्क नहीं करना चाहिए जिससे कि वो मेरिट लिस्ट में आ जाएगी, उसको हार्डवर्क करना ही करना चाहिए कि वो मेरिट लिस्ट में आ जाएगी। तो चीजों को समझें, लॉजिक के साथ समझें, ग्रामर के साथ समझें, मजा आ जाएगा आप लोगों को। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, she dash alone as it was raining, it was raining. अब आप सोचो जरा, पास्ट की बात को कर रहा है तो फिर यहां पे मस्ट नॉट लीव तो आएगा नहीं, मस्ट नॉट हैव लेफ्ट, उसने यार नहीं छोड़ा होता तो बेटर था। मतलब यहां पे हम एक ऐसे एक्शन की बात कर रहे हैं जो एक्चुअली हुआ, जो नहीं होना चाहिए था। मस्ट नॉट हैव, उसको नहीं जाना चाहिए था क्योंकि उस समय रेनिंग हेवीली हो रहा था। एक क्वेश्चन को स्किप कर मैं सीधा अगर 20 की बात करूं तो आपको नजर आ जाएगा दोनों में डिफरेंस। यहां पे क्या आ जाएगा, मस्ट नॉट लीव अलोन, यहां आया था क्यों, सिर्फ एक सिंगल सा कीवर्ड आपको क्लियर कर देगा। प्रेजेंट में थे हमने मस्ट नॉट लीव लगाया, पास्ट में थे जो पास्ट का एक्शन था मस्ट नॉट हैव लेफ्ट बना दिया। बीच में जो 19 पढ़ लिया वो भी देखते हैं। Principal to a student, principal student को क्या कह रहे हैं, you dash with bad girls, तुम्हें तो भैया बैड गर्ल्स है, देखो कैन नॉट मिक्स नहीं हो सकती, मे नॉट मिक्स तुम नहीं हो पाओगी, मस्ट नॉट मिक्स। अब आप सोचिए जरा, ग्रामर को अगर मैं मानता हूं तो मुझे लगता है कि तीनों में से कुछ भी फिट कर दो, सिचुएशन के अनुसार तीनों सही है। मेरी बात बिल्कुल सही सुनी आपने कान खोल के कि अगर मैं ग्रामर की बात करूं, सिचुएशंस अलग अलग कर दूं तो तीनों ही सही हैं, लेकिन लॉजिकली देखो आप वो क्या कह रहे हैं, तुम्हें बैड गर्ल्स के साथ मिक्स हो ही नहीं सकती, या तो वो लड़की ऐसी है, हो नहीं पाओगी, ऐसा कुछ कह रहा है, होना नहीं चाहिए। प्रिंसिपल है, स्टूडेंट को अच्छी सलाह देगा कि यार तुम्हें बैड गर्ल्स के साथ मिक्स नहीं होना चाहिए, यू मस्ट नॉट, मतलब शुड भी आ सकता था बट शुड से एक और लेवल अपर, मस्ट नॉट मिक्स। यहां हमने 20 क्वेश्चन देख लिए साहब। 21 पे आते हैं, there dash something wrong with the cooker today, कुछ बुरा लग रहा है मुझे, कुछ ना कुछ गड़बड़ है, मस्ट बी समथिंग रॉन्ग। मेरी बात अगर आपको समझ आ रही है। Swati is gentle, her sister dash. अब सोचना जरा, स्वाति जेंटल है, उसकी सिस्टर कैसी है, should have done, must have done, should do, उसको करना चाहिए, किया होगा, पक्का उसी ने किया होगा। आप यहाँ पे एक सिचुएशन से मुझे लग रहा है एक, एक सेंटेंस लिया गया है यार ये काम स्वाति का नहीं हो सकता, स्वाति जेंटल है, उसकी सिस्टर ने ये काम किया होगा। आपको मेरा लॉजिक समझ आया, सिचुएशन समझ आई, सिचुएशन के अनुसार लगता है कि स्वाति जेंटल है वो नहीं कर सकती, हर सिस्टर मस्ट, मतलब आपको कंफर्मिटी है।
कि यार उसकी सिस्टर ने किया होगा। 23 देखिए, I am sure, मुझे तो कंफर्म है, क्या प्रिंसिपल डैश अपने कमरे में ही होंगे। आपको याद होगा ये तो वाक्य इस तरह का हमने किया है जहां टीचर अपनी क्लास में होगी ऐसा बताया। सो आपको ये कंफर्मिटी है, I am sure कि वो तो वहीं होगी, यानी must be in his room principal होगा। तो यहां हमने देखा दोस्तों मस्ट को देखते हुए कौन कौन से सेंटेंस थे विद प्रैक्टिस विद एग्जाम्पल। ये बहुत जरूरी है दोस्तों कि आप प्रैक्टिस बढ़ा दो। मैंने आपको कितनी बार कहा इस वीडियो के माध्यम से कि आपको थ्योरी के अंदर क्वालिटी स्ट्रॉन्ग करनी है और प्रैक्टिस में आपको क्वांटिटी बिल्डअप करनी है। जितने ज्यादा क्वेश्चन करोगे उतना बेटर है। चलिए लिए चलता हूं आपको ऑट टू के ऊपर, ध्यान से देखेगा, you dash obey your parents. अब ध्यान से देखा, तुम्हें करना चाहिए, तुम्हें करना ही करना चाहिए, तुमको करना ही पड़ेगा। अब आप सोचो जरा, तीनों ही सही हैं, लेकिन पहली बात चूंकि ऑट टू में आया तो हम ज्यादा दिमाग लगाया नहीं, ऑट टू लगाना है, लेकिन वाई मैं ये चाहता हूं कि अगर किसी को अपने पेरेंट्स को ओबे करने की बात करने की बात कही जा रही है, that means वो बहुत स्ट्रॉन्ग इंटेंसिटी से कहनी चाहिए, बहुत स्ट्रॉन्ग इंटेंसिटी से कहनी है। तो मुझे लगता है इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आखिरी क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का, you dash stood by your sister when she was in difficulties. जब वो डिफिकल्टीज में थी तुम्हें वहां रहना चाहिए था, क्यों नेग्लेक्ट किया तुमने? याद होगा आपको ऑट टू हैव, बहुत स्ट्रांगली कह रहे हो कि तुम्हें वहां खड़ा होना चाहिए था, उसके साथ खड़ा होना चाहिए था। तो दोस्तों यहां हमने देखी एक और एक्सरसाइज यहां कंप्लीट होती है, और जैसे जैसे आप चीजें खुलती जा रही है, जैसे जैसे परतें खुलती जा रही हैं, मुझे लगता है इंग्लिश और बेटर होती जा रही है। चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है दोस्तों, Modals, Modals की वर्कबुक एक्सरसाइज बी स्टार्ट करते हैं। चलिए लिए चलता हूं आपको, सबसे पहले तो मैं लिए चलता हूं आपको कि इसमें किस तरह की बातें होंगी। सबसे पहले दोस्तों दे रखा है कैन एंड कुड, ब्रैकेट में एक चीज दे रखी है एबल टू। तो ये ध्यान रखिए वाली मेरी बात को कि कैन हमारा प्रेजेंट में है, कुड हमारा पास्ट में है, कभी कभी विल के साथ हम लगाएंगे एबल टू, और इन तीनों में एक्चुअली एक सक्षमता, कोई ना कोई करने की कैपेबिलिटी की बात आती है। They are used to express. Number one दोस्तों दे रखा है आपको एबिलिटी, प्रेजेंट हो या पास्ट हो या फ्यूचर हो, पहले ये काम हो सकता था, पास्ट की पॉसिबिलिटी है, एबिलिटी है। अभी ये काम हो सकता है, प्रेजेंट की हो गई। ये काम हो पाएगा फ्यूचर में, फ्यूचर की हो गई। एग्जाम्पल देख लेते हैं, she can write English well, able to do, मतलब वो कर सकती है, उसमें क्षमता है। Meetu could play at cards, was able to, मतलब उस समय कार्ड्स खेल सकती थी, कार्ड्स में वो अच्छी थी, ऐसा वो बता रहा है। Will be able to help me, future of can, ध्यान से देखेगा, future of can, will be able to, वह हेल्प करने की सक्षम हो जाएगी, फ्यूचर की बात हो रही है। और लास्ट देखिए, I have been able to do it, perfect of can, मैं ऐसा कर पाया, कर सका, कर सकता, ऐसा कुछ अगर मैं कहना चाह रहा हूं। तो तीन चीजें हमने देखी और चौथी चीज हमने देखी दोस्तों परफेक्ट ऑफ कैन।
एक आता है हमारा पोलाइट रिक्वेस्ट। अगर आप कोई रिक्वेस्ट कर रहे हैं बड़ा ही विनम्रता से, पोलाइटली, तो आप आमतौर पे कुड का प्रयोग करते हैं, वही यहां पे दिखाया है। Could you please do it for me, क्या तुम मुझसे कर सकते हो। Would is also use for the polite request, दोनों ही यूज लिए जा सकते हैं। आप अगर अगले की क्षमता के लिए बात कर रहे हो तो बेटर है कि कुड यू प्लीज, या फिर एक और है could you please lend me some money, क्या तुम कुछ पैसे मुझे दे सकते हो। और ये हम लगा रहे हैं दोस्तों सारी चीजें अभी के लिए, लेकिन साथ ही साथ आपको पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए। तीसरी चीज है दोस्तों परमिशन या ऑर्डर। अगर आपको किसी को परमिशन देनी है, yes you can go now, मतलब आपके ऊपर ऑप्शन है। अगर आपको याद होगा ऐसा ही चीज हमने मे में भी देखा था, यू मे गो नाउ, मतलब एक बात कही जा रही थी कि क्या तुम अंदर आ सकते हो, हाँ तुम ये कर सकते हो। यहाँ पे अगर हम और थोड़ा ऑर्डर का लेवल बढ़ा दिया जाए, एक चीज हमेशा ध्यान रखिए कि दोस्तों जैसे जैसे हमने आगे बढ़े, मे के बाद कैन आया, कैन के बाद और मस्ट में हमने देखा था, मस्ट के बाद ऑट टू भी देखा था, सो धीरे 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 लेवल बढ़ता है। तो यहाँ पे जैसे you can make my book, मतलब यहाँ पे जो here can is ना ऑल्टरनेटिव ऑफ मे, मे का ऑल्टरनेटिव है, बट आमतौर पे जितना पोलाइटनेस की बात होती है ऐसे सेंटेंसेस में मे का प्रेफरेंस रखें, हमेशा ध्यान रखें। आगे देखते हैं दोस्तों, प्रोहिबिशन ऑफर, दोनों ही केस में या तो आप किसी को प्रोहिबिट कर रहे हो, मना कर रहे हो, या फिर कोई ऑफर की बात कर रहे हो, इन दोनों ही केस में हम कैन का प्रयोग बहुत करते हैं। जैसे you can not enter the room, आपने बिल्कुल प्रोहिबिट कर दिया, मना कर दिया, तुम तो अंदर आ ही नहीं सकते, कैन नॉट. दूसरा हमने देखा can I get you some fruits, एक ऑफर है, क्या ये मैं कर लूं तुम्हारे लिए, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Same can I help you, generally आप अगर पोलाइटनेस की बात करो तो मे आई हेल्प यू होता है। आपने बहुत सारी जगह पे रेलवे स्टेशन पे पुलिस के चौकी एक कियोस्क बना रहता है, उस पर क्लियर लिखा हुआ रहता है may I help you desk, मतलब मे का प्रयोग ज्यादा करते हैं, लेकिन उसका ऑल्टरनेटिव कैन भी लगाया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर बात करते हैं दोस्तों पॉसिबिलिटी की, कोई चीज की पॉसिबिलिटी है, who is she with him, उसके साथ ये लड़की कौन है, उसने पॉसिबिलिटी बताई, she could be his wife, possibly she is, मतलब शायद ऐसा हो सकता है कि वो उसकी वाइफ हो, she could be his wife. How old is she, कितना कितना एज क्या है उसकी, she could be sixteen. So हमने पॉसिबिलिटी के केस में यहां पे कुड का प्रयोग किया है। एफ पे देखिए दोस्तों, कुड प्लस हैव, आपको याद होगा सेम वे में कुड हैव के जैसा, शुड हैव, शुड हैव के जैसा, मस्ट हैव, माइट हैव, सब हमने देखा है और सब में करीब करीब समानता है, सिर्फ लेवल का फर्क है, डिग्री का फर्क है, डिग्री बढ़ते जाती है। Past ability while indicated that it did not take place, वो हुआ नहीं, उसकी पास्ट की एबिलिटी की बात हमने करी। जैसे I could have revealed the secret, मैंने ये सीक्रेट बता दिया होता, कुड हैव, मैंने ऐसा कर लिया होता उस समय।
You could have borrowed money, तुमने पैसे मांग लिए होते। The police could have arrested him, police ने उसे अरेस्ट कर लिया होता। शुड का मतलब है उनको ऐसा करना चाहिए था, मस्ट का मतलब उन्हें करना ही था, और ये दोस्तों कह रहा है could have, ये कर पाते, काश ऐसा हो पाता, वहां हम कुड का प्रयोग कर रहे हैं। In all the sentence the action did not take place, मैंने आपको पहले भी कहा ये वहीं पर यूज लिया जाता है कि पास्ट में कोई एक्शन नहीं हुआ, नहीं हुआ और उसको आपको शो करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। एक्सरसाइज आ गई हमारे सामने, complete the sentences with suitable alternative, can और कुड की बात की है। Since the keys are with my brother, since the keys are with my brother, I dash you money. मैं मतलब जो कीज हैं वो मेरे ब्रदर के पास हैं, इसलिए मैं तुम्हें लेंड नहीं कर सकता, मैं कर ही नहीं पाऊंगा, करने के लिए सक्षम ही नहीं हूं। I can not lend, possible ही नहीं है, क्योंकि पहला कह रहा है नहीं दूंगा, दूसरा कह रहा है कि शायद नहीं दे पाऊंगा। कैन not, सीधा भाई चाबी नहीं है कहां से दूंगा, काम खत्म। She told me, told आ गया यानी पास्ट होगा। अब English fluently and was very happy, पुराने टाइम की बात है। कुड स्पीक का मतलब होता है शायद वो बोल पाए, लेकिन वो कंफर्म कह रही है कि she could have spoken, उसने ऐसा ऐसा कर लिया होगा। तो क्या हो जाएगा इसमें, यहाँ पे टोल्ड आया है, पास्ट का है, could have spoken, लेकिन यहां पे could have के साथ ध्यान से देखिएगा, she told me that she dash English fluently and was very happy. इस was very happy के कारण ये रॉन्ग हो जाएगा। अगर आपको याद हो जब हमने could have पढ़ा था, उसमें यह लिखा था कि ये पॉसिबिलिटी तब है कि उस समय ये काम नहीं हुआ, लेकिन चूंकि यहां पे हैप्पी दिखाया गया है, my answer goes with A. उसने ऐसा बताया कि वो इंग्लिश बहुत अच्छे से बोल सकती थी पास्ट में और बहुत खुश थी, इस कारण से बी गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वॉज हैप्पी, ऐसा कोई कार्य जो हुआ ही नहीं उसके लिए लगाते हैं could have. तो थर्ड नंबर देखिए, dash you please help me, ये तो बहुत इजीली हमने पढ़ा ही था, एज इट इज सेंटेंस था, can you please help me, simple है, मतलब I would try, can you. अब अगर मुझसे कहा जाए कि पोलाइट रिक्वेस्ट है, सॉरी बॉस कैन का प्रयोग नहीं करेंगे हम, क्या करेंगे? तो आप यहां पे देखें कि एग्जाम में सिर्फ पहले ऑप्शन को देख के अपना आंसर नहीं करना चाहिए, जहां पोलाइट रिक्वेस्ट है वहां कुड का प्रयोग करते हैं। ये छोटी छोटी बातें आपको याद रखनी है। आफ्टर वी हैड चेंज्ड, जब हमने पंक्चर टायर को चेंज कर दिया तब क्या हुआ? I can, we can तो नहीं था, we was able, we were able to, हम अपनी जर्नी को, वी आया है वर लगाएंगे, हम अपनी जर्नी को आगे कंटिन्यू कर पाए, सिंपल है। आखिरी सेंटेंस देखिए दोस्तों, पांच नंबर में क्या दे रखा है।
My friend did not help me, मेरे दोस्त ने मुझे हेल्प नहीं करी, दो हालांकि उस वो कर सकता था। पहली चीज तो दोस्तों कुड और शुड के बाद तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, क्योंकि याद है मुझे, आपको भी याद रखना है, मॉडल के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। दूसरा, उसने हेल्प नहीं करी हालांकि वो कर सकता था, मतलब जो काम नहीं हुआ, जो एक्शन हुआ ही नहीं, उसके लिए could have plus V three लगाएंगे। तो यहां हमने देखा एक तो हेल्प्ड जो कि वर्ब की थर्ड फॉर्म है, उससे भी एलिमिनेशन मिल गया हमें और मीनिंग से भी समझ में आ गया। तो एक्चुअली में मॉडल बहुत टफ नहीं है, सिर्फ आपको अप्लाई करना आना चाहिए, चीजें समझ में आने चाहिए। बहुत ब्रीफ सी क्रिस्प सी थ्योरी बताने के बाद मैंने आपको बहुत अच्छे से क्वेश्चन करवा दिए, इसीलिए आपको ये बुक करवा रहे हैं दोस्तों sp bakshi, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतरीन बुक है। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको सीधा उस चैप्टर पे जो हमारा रनिंग है, जो पिछले वीडियो से आगे बढ़ने के लिए कंटिन्यूएशन है। चलिए ओके दोस्तों, यहां पे हम पढ़ेंगे टू बी प्लस इन्फिनेटिव को। इन्फिनेटिव अगर आपको याद हो तो हमने कहा था इन्फिनेटिव का मतलब रहता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। टू बी का मतलब होता है दोस्तों इज एम आर, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले भी टू लगेगा। ये वाला टू तो वहां नजर आएगा और ये टू एक्चुअली नजर नहीं आएगा क्योंकि वो इस फॉर्मेट में होगा। कैसे, अभी हम समझते हैं दोस्तों। इस टू बी का तो मतलब हो गया इज एम आर, इन्फिनेटिव का मतलब हो गया टू प्लस वी वन, यानी इस तरह के एक्सप्रेशन हमें यूज लेना है। सबसे पहला एक्सप्रेस प्लान, आप अपना प्लान एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, आप लोगों को बताना चाह रहे हैं कि आप ये करने जा रहे हैं। जैसे I am to make a speech tomorrow, मुझे एक स्पीच बनानी है, मेरा ये काम है, मेरा ये प्लान है कि मुझे आगे एक स्पीच बनानी है। She is to leave for the States after marriage, marriage के बाद मुझे स्टेट्स में जाना है, यूएस में जाना है, तो ऐसा एक प्लान है after marriage leave for the States. I was to make a speech yesterday, मुझे ऐसा काम करना था, नहीं किया, तो एक ऐसा प्लान जो मैंने बनाया था वो नहीं हुआ, उसके लिए। She was to leave for States for higher studies, higher studies के लिए उसे स्टेट्स यानी यूएस की बात हो रही है, वहां उसे जाना था। तो वहां जहां हमें प्लान को एक्सप्रेस करना है, प्लान के बारे में बताना है, वहां हम टू बी प्लस इन्फिनेटिव का प्रयोग करते हैं। दूसरा, express order in the sense of must. अगर मैं ऑर्डर दे रहा हूं, मस्ट के जैसी बात कर रहा हूं, students are to wait outside, उन्हें बाहर ही वेट करना है, स्टूडेंट्स मस्ट वेट आउटसाइड भी वैसा ही रहेगा। The servant is to remain in the house till we return, जब तक हम रिटर्न होते हैं जो सर्वेंट है उसे वहीं रहना है। कुल मिला के इन दोनों में जब आप ऑर्डर को एक्सप्रेस कर रहे हैं, मस्ट की बात करते हैं, यहां पे आता है।
तीसरा दोस्तों ऑब्लिगेशन या ड्यूटी की बात कर लें। I am to help my ailing brother. Ailing brother, ail का क्या मतलब होता है, एलमेंट का मतलब क्या होता है? एलिंग यानी होता है दोस्तों अगर कोई बीमार है, सिक है, उसे इल है, अगर उसे हम कहेंगे एलिंग ब्रदर, तो एलिंग ब्रदर को मुझे हेल्प करनी है, मुझे मदद करनी है। क्यों? क्योंकि ये ऑब्लिगेशन है, मेरा दायित्व है, कर्तव्य है, मुझे ये करना है, उसके लिए आता है। दूसरा दोस्तों, my friend was to send money to his sister. मेरे दोस्त को उसके सिस्टर को ये मनी भेजना था, यानी उसका ये दायित्व था जो उसे पूरा करना था। तो हमने देखा प्लान को एक्सप्रेस करने के लिए, ऑर्डर देने के लिए या फिर ऑब्लिगेशन ड्यूटी के लिए हमने टू बी प्लस इन्फिनेटिव का प्रयोग किया। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों to be plus have. This expression is used to express an action that could not have been placed according to the plan. Plan किया तो था लेकिन वैसा नहीं हो पाया। जैसे he was to have attended wedding but fell ill, वह उसे ऐसा करना था लेकिन वह इल हो गया तो वो प्लान नहीं कर पाया, वह मैरिज अटेंड नहीं कर पाया। एक और देखिए, Deepu was to have appeared at the examination but she gave up the plan. Plan ही उसने छोड़ दिया, उसे एग्जामिनेशन में अपीयर होना था। तो मेरी बात आपको समझ आई होगी कि हम यहां पे टू बी प्लस इन्फिनेटिव यानी इज टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना चाह रहे हैं। एग्जाम्पल और देखेंगे, उससे पहले एक और देखते हैं, टू हैव प्लस इन्फिनेटिव। दोस्तों टू हैव प्लस इन्फिनेटिव तो बहुत सारी बार प्रयोग करते हैं, यहां टू हैव लिखा हुआ है बट एक्चुअली इसे समझूं तो have to plus V one, ये हमारा स्ट्रक्चर है। I have to leave for Delhi today, कब आता है ये? जब कोई कंपल्शन है, मजबूरी है, करना ही पड़ेगा, करना ही है, मस्ट uh, के जैसा है ये, जैसा कि इसने लिखा है। ऑब्लिगेशन की बात हो रही है, मतलब ये मजबूरी है, उसे करना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है उसके पास। जैसे I have to leave, I don't have to meet him now, वो ये कह रहा है मुझे उससे नहीं मिलना है, I don't have to meet, I have not to meet him now, मैं उससे नहीं मिलना चाह रहा हूं। I will have to get up early in the morning, मुझे जल्दी उठना पड़ेगा, फ्यूचर में बात कर रहा है वो। I had to leave for Delhi yesterday, मुझे कल वहां जाना था मजबूरी के अंदर। I did not have to meet him there, मैं वहां उसको नहीं मिलना चाह रहा था। मतलब कुल मिला के अगर आपका कोई मजबूरी, कंपल्शन, ऐसा कुछ कार्य है जो करना ही पड़ेगा किसी रीजन के साथ, वहां आप ध्यान से देखेगा इस टू का एक्चुअली कोई मीनिंग नहीं है, तो सिर्फ आपके वर्ब को समझाने के लिए आया है कि ये टू हैव वाला है।
इन्फिनेटिव का मतलब होता है टू प्लस वी वन, ऐसे याद रखें आप, तो यहां पे आपको समझ आएगा कि कहां यूज लेना है। फिर एक होता है दोस्तों यूज टू या वुड। यूज टू का मतलब है मैं ऐसा काम किया करता था, पहले कभी किया करता था, अभी नहीं करता हूं। इसको भी समझाएंगे। सबसे पहले to denote habitual action और the past routine of the subject. Past routine का मतलब दोस्तों समझिएगा, पहले का रूटीन था, अभी नहीं करते हैं, पहले का रूटीन था। दोस्तों देखिए, इस बुक को करने का बेस्ट तरीका है, आप बुक अपने पास रखिए, pdf अपने पास रखिए, एक एक चीज मुझसे समझिए, जहां नहीं समझ में आए कमेंट बॉक्स में टाइप करिए, लेकिन ये बुक बेस्ट बुक है, आपको एक्चुअली कंपटीशन के लिए किसी दूसरे बुक की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे कमेंट्स डायरेक्टली और बहुत सारे कमेंट्स हमारे व्हाट्सएप पे आते हैं, मैं आपके साथ भी मेरा व्हाट्सएप नंबर शेयर करता हूं। कभी कोई भी डाउट हो, एनी टाइम एनी डे आप मुझसे मिलें, डेफिनेटली आपको फायदा मिलेगा। आप उस पर कुछ भी व्हाट्सएप करें, pdf जिसने मंगाई, हमने एन नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को pdf भेजा है, not to worry much, description box में इसका पूरा pdf पड़ा है, उसका लिंक पड़ा है, डाउनलोड कर लें, लेकिन आप पढ़ें, that is the most important thing, पढ़ना जरूरी है। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको इस बात पे। He used to go to Delhi by car, वह कार दिल्ली कार से जाया करता था। He used not to go to Delhi, वो दिल्ली ही नहीं जाया करता था। He did not use to go to Delhi, वह दिल्ली नहीं जाया करता था। ये दोनों सेम तरीके हैं कहने के। Diana would study at noon, अब देखिएगा यूज टू और वुड करीब करीब सेम है। वह ऐसा करती थी। She would go out with me in the morning, वो मॉर्निंग में मेरे साथ जाया करती थी। ऐसा कब होता है? जब आप पास्ट रूटीन की बात करते हैं। उसके अलावा इसने एक और एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है, टू डिनोट डिसकंटिन्यूड एक्शन। मैंने आपको कहा कुछ देर पहले, या तो उसे पास्ट रूटीन कह दो या फिर यूं कह दो कि जो काम पहले करते थे अभी राइट नाउ नहीं करते हैं। जैसे he used to play hockey but now he has stopped, अभी नहीं खेलता है, पहले वो हॉकी खेला करता था। He used to work in office before marriage, वह मैरिज से पहले ऑफिस में काम किया करता था, अभी नहीं, नॉट नाउ. फिर आए देखो दोस्तों, used to is also used as an adjective, be used to equal to accustomed to, मैं उसका आदी हूं, ऐसा काम करना है मुझे, इस तरह के एडजेक्टिव के रूप में उसका यूज लिया गया है। एग्जाम्पल्स देखेंगे क्लियर हो जाएगा, लेकिन अकस्टम्ड का मीनिंग यहाँ पे बता दूं आपको, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं इस बुक के अंदर जो आपको नहीं समझ में आए, आप जरूर मुझसे पूछिए। बहुत अच्छी डिक्शनरी का जरूर ऑनलाइन प्रयोग भी कीजिए अपने मोबाइल में। मोबाइल की डिक्शनरी यूज लेना कोई बहुत बुरी बात नहीं है, उल्टा मैं समझता हूं इतना इंप्रूवमेंट आप में आएगा। और एक चीज हमेशा ध्यान रखें दोस्तों, English to Hindi dictionary not very good idea. अगर आप प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं इंग्लिश टू इंग्लिश करिए, ऐसे ही इंप्रूवमेंट मिलेगा। मेरी छोटी छोटी बात का, छोटे छोटे पॉइंट्स का जरूर ध्यान रखिएगा।
चलिए, he used to getting up, अब ध्यान से देखेगा, टू के बाद आईएनजी आया है, क्यों? क्योंकि दोस्तों वहां पे यूज्ड टू जो है ना ये एडजेक्टिव का रूप ले रहा है और उसके बाद जेरंड यानी कि नाउन का रूप है। ये आईएनजी यहाँ पे वर्ब नहीं है, ये नाउन है। वह जल्दी उठने का आदी था, उसकी आदत बन चुकी थी। I was used to driving through crowded street, मैं क्राउडेड स्ट्रीट्स में यानी जो भीड़ भाड़ वाली गलियां हैं वहां क्राउडेड, आप सोचो जरा क्या किया उसने, यहां क्राउडेड भी एडजेक्टिव बना लिया, भीड़ भाड़ वाली किसके लिए, स्ट्रीट्स के लिए एडजेक्टिव बनाए, तो उसमें जाने का मैं आदी था ड्राइविंग करने का। He will be used to taking dinner early, वह अब आदी हो जाएगा, कोई ऐसा उसके लाइफ में परिवर्तन हुआ है कि वह आदी बन जाएगा डिनर जल्दी करने के लिए। We are used to hot noons in the plains, इस प्लेन्स में, इस जगह पर हम हॉट नून्स के आदी हो चुके हैं, अकस्टम्ड हो चुके हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए एक और देखते हैं, वुड का अलग से यूज जो है, it is use in the following cases. Would you please help my son, यहाँ पे पोलाइट रिक्वेस्ट है, ध्यान से देखिएगा, एक एक के बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है, क्या तुम मेरे सन की हेल्प कर सकते हो। She told me that she would give me money, future in the past, आप देखिएगा फ्यूचर इन द पास्ट क्यों, टोल्ड ऐसा पहले कहा, उस समय कहा कि मैं फ्यूचर में पैसा दूंगी, अभी उस बात को ले रहे हो, फ्यूचर इन द पास्ट, पहले भी हम ये बात कर चुके हैं दोस्तों। I would like to play now, ऐसा हमने जो विश है ना उन दोनों के लिए, मेरी मेरी इच्छा है, मेरी विश है, मेरी दुआ है क्या कि मैं खेलना चाहता हूं, मैं आ, बहुत खुश हूं, आपको हेल्प करना चाहता हूं, ऐसा कुछ कहना चाह रहे हैं। आई वुड रादर स्टे, इसके लिए आए दोस्तों विश, ये भी यही कहना चाह रहे हैं कि यार मैं तो यहां रहना चाहता हूं, मेरी मेरी इच्छा है, इच्छा के लिए विश का प्रयोग करते हैं, वुड का प्रयोग करते हैं। Who is she, she would be her sister, possibly, possibility के लिए वुड का प्रयोग करते हैं, शायद वो उसकी सिस्टर है ऐसा करके। शी वुड बी 16, शायद वो 16 की है, possibility. If only you would stay with me, wish again, मतलब इच्छा कर रहे हैं, ऐसा तभी हो सकता है जब हम यहाँ पे, तुम यहाँ पे रहो, stay with me. I would go to Delhi by car, ऐसा हैबिचुअल है। तो इन चीजों में हमने यूज लिया वुड का। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो ऐसा कहते थे कि सर नहीं समझ आता है वुड का प्रयोग क्या है। ये बहुत अच्छी एक छोटी सी लिस्ट दे रखी है, इसका जरूर स्क्रीनशॉट लेके हमेशा अपने मोबाइल में कैद रखें, बहुत मजा आ जाएगा, डेफिनेटली आपको एंजॉय मिलेगा। चलिए अब आ जाते हैं सीधा एक्सरसाइज पे। That is the most important part कि एक्सरसाइज में क्या करना है दोस्तों। Dash catch the first train tonight, tonight उसको टुनाइट में क्या करना है, कैच करनी है ट्रेन। तो अब आप सोचिए जरा, कोई एक फ्यूचर प्लान को एक्सप्रेस कर रहा है, she he is to do that, वो उसे करना है, उसका एक फ्यूचर प्लान है। यहाँ पे इज टू हैव नहीं आएगा और ये तो बिल्कुल नहीं आएगा। और वैसे भी हैव के बाद आपको याद होगा थर्ड फॉर्म आती है, सेकेंड और थर्ड ऑप्शन तो कैंसिल ही हो जाते हैं। चलिए, हाउ आर यू हेयर, तुम यहाँ कैसे हो, you dash to her marriage. अब तुम ये सोचो जरा कि तुम्हें तो क्या करना था, तुम्हें तो उसकी मैरिज अटेंड करनी थी, तुम यहाँ कैसे हो, उसकी मैरिज में होने चाहिए थे। She dash the first flight so he hurled the airport in the taxi. वह हर्ल्ड, हर्ल्ड यानी तेजी से भागा, लपका, क्या किया, टू द एयरपोर्ट, एयरपोर्ट पे, इन अ टैक्सी, टैक्सी में बैठ के वो जाया। क्यों? She was to catch, she am to catch, she was to have caught. ये तो ऐसा कार्य जो नहीं हुआ होता, ये तो कह रहा है कि उसे ऐसा करना था इसलिए उसने ये एयरपोर्ट पे गया। चलिए दोस्तों नेक्स्ट आप आते हैं वुड और यूज टू और बी यूज टू के ऊपर, इस पे भी क्वेश्चंस देख लेते हैं दोस्तों। शी टोल्ड मी, अब टोल्ड आ गया तो ये तो आएगा नहीं। अब मुंबई जाना है नेक्स्ट मंथ, जाना चाहिए नहीं, उसे जाना है। अगर आपको याद करो तो past and future, future in past, past में ऐसा अगर फ्यूचर बताना है वुड का प्रयोग करना है। He dash go to college daily by bus in the college, college days. College days ये बताता है दोस्तों, ये पास्ट की बात है। पास्ट में ऐसा एक रूटीन हुआ करता था, ऐसा काम हुआ करता था, उसको बताने के लिए वुड है। अगर आपको रिक्वेस्ट करनी है, बहुत पोलाइट रिक्वेस्ट करनी है, वुड यू प्लीज, देखो कैन पोलाइटनेस के लिए नहीं आ रहा है और करना चाहिए क्या, ऐसा सवाल नहीं पूछोगे आप, तो सिंपल सा एक पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए कर रहे हो, क्या तुम मेरे बच्चे की हेल्प कर सकते हो, मेरे सन की हेल्प कर सकते हो। रीजन के साथ समझिएगा, एक एक ऑप्शन क्यों एलिमिनेट हुआ मैं आपको समझा रहा हूं। जहां भी जिस भी क्वेश्चन में डाउट लगे आप या तो मुझे वहां लिख दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, या एक नंबर, फोन नंबर जो शेयर किए हैं आप मुझे स्क्रीनशॉट इसका आराम से अपने मोबाइल पे लीजिए, वहां भेजिए और उसके नीचे क्वेश्चन पूछिए, डेफिनेटली आपको आंसर मिलेगा दोस्तों। My friend dash visit me every Sunday when I was ill. जब मैं इल था तो वो क्या करता था, यूज टू विजिट, वो मुझे मिलने आया करता था, एक उसका रूटीन बन चुका था। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, getting up early in the morning, वो उसका आदी हो चुका है। यूज टू इस बार नहीं आएगा, आदी होने के लिए दोस्तों हम इज यूज टू लगाते हैं अकस्टम टू की जगह। तो आपने यहाँ पे देखा कि किस तरीके से, अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि sir C accustom to direct दे रखा है वो क्यों नहीं। अरे भाई मेरे, यहाँ पे उससे पहले इज तो आना चाहिए ना, वो मिसिंग है वहां पे, यहाँ आ चुका है। तो इसी तरीके से आप देखते रहिए यही चैनल और इसी बुक को बिल्कुल रिलीजियसली फॉलो करिए। मैं बता रहा हूं देयर इज नो चांस कि आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम आए। चलिए मैं लिए चलता हूं और आगे की तरफ।
चैप्टर नंबर थ्री Modals और Modals की एक्सरसाइज बी और एक्सरसाइज बी का आखिरी पोर्शन दोस्तों डेयर और नीड, उसको फिनिश करते ही हमारा तीन चैप्टर जो basic structure of the sentence है वो फिनिश हो जाता है। लिए चलता हूं मैं आपको इसके बारे में समझा देता हूं। दोस्तों आपको दे रखा है नीड और नीड नॉट, इसको ध्यान समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों। पहली चीज ये ऑक्सिलरी और ऑर्डिनरी, ऑक्सिलरी और ऑर्डिनरी मीनिंग समझा देता हूं दोस्तों। Modals जितने भी Modals के रूप में काम आएंगे वहां वो ऑक्सिलियरी हैं। ऑक्सिलियरी का हिंदी अर्थ हो जाएगा तो इंग्लिश में मीनिंग हो जाएगा हेल्पिंग वर्ब, हिंदी में इसे कहेंगे सहायक क्रिया। सहायक क्रिया का मतलब आप समझते हैं मेन वर्ब से पहले लगाया जाता है। जो ये नीड और नीड नॉट है ये ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छे समझिएगा, ये ऑक्सिलरी के रूप में भी काम आता है और ऑर्डिनरी, कहा तो ऑर्डिनरी है बट हम इसे मेन वर्ब कहते हैं। कुल मिला के ये मेन वर्ब के रूप में भी काम आता है और हेल्पिंग वर्ब के रूप में भी काम आता है। अगर आपको याद हो तो मैंने हैव के बारे में भी ऐसा ही बताया था कि वो हेल्पिंग वर्ब भी रूप में काम आता है और मेन वर्ब में भी काम आता है। चलिए तो अब हम बात करते हैं कि एज मॉडल इसका प्रयोग कैसे है। एज एन ऑक्सिलरी, मेनली हमारे को तो ऑक्सिलरी से काम है, mainly in the negative and interrogative forms with direct infinitive. Direct infinitive आपको बता रखा है, टू हटा दो, बेयर इन्फिनेटिव भी कहते हैं। कुल मिला के टू को गायब कर देना है, सीधा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है, कनेक्ट करना है। एग्जाम्पल्स आपको दे रखे हैं। And very important, there is no past tense, इसका कोई पास्ट टेंस का प्रयोग नहीं है। ये छोटी छोटी चीजें हैं दोस्तों, अपनी कॉपी में नोट करके रखिए, मजा आ जाएगा, चीजें बेटर हो जाएंगी। चलिए छोटी छोटी चीजें मैं साथ साथ बताता रहता हूं। अब यहां आगे बढ़ते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। Need not use for an action which is not necessary. Need का मतलब ही नेसेसिटी है, नीड यानी जरूरत, नेसेसिटी यानी जरूरत। तो अब नीड नॉट का मतलब क्या है कि ऐसा कोई कार्य जिसकी जरूरत नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पे he needs to work hard. Notice कीजिए दोस्तों, नीड के बाद टू प्लस वी वन लगा रखा है। मैंने आपको कहा था कि यहां डायरेक्ट इन्फिनेटिव लगेगा, यानी अगर ये ऑक्सिलरी होता, बार बार मैं ऑक्सिलरी बोल रहा हूं जिसका मतलब है हेल्पिंग वर्ब, ये अगर मॉडल के रूप में हेल्पिंग वर्ब के रूप में होता तो यहां पे टू नहीं लगा रहता। आप नोट कर सकते हैं यहां ये ऑर्डिनरी वर्ब है, यानी यही इस सेंटेंस का मेन वर्ब है। इसके बाद ये कैसे पता लगा, मैंने आपको कहा ना टू लिखा हुआ है, लेकिन आगे अगर आप देखें तो यहां पे सेकंड वाले के अंदर need I write to him, क्या मुझे उसको लिखने की जरूरत है। अब अगर ये मेन वर्ब होता तो हेल्पिंग वर्ब आगे आता। आपको स्ट्रक्चर याद होगा दोस्तों, helping verb plus subject plus something something, यानी अगर ये इंटेरोगेटिव बना है, यहां इसका ऑक्सिलरी के रूप में प्रयोग है। आप देख सकते हैं यहां पे।
अगर ये मेन वर्ब होता तो क्या होता? Do I need to write, मेरी बात समझिएगा, do I need to, but यहां पे वैसा नहीं है, यहां पे ये खुद ही आपको दे रखा है और आप नोट कर सकते हैं राइट डायरेक्ट इन्फिनेटिव है, किसी प्रकार से टू का प्रयोग नहीं किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे सेंटेंस देखेंगे, he need not go there again. ध्यान से समझिएगा, नीड नॉट गो, किसी प्रकार का इन्फिनेटिव नहीं लगा, मतलब टू का प्रयोग नहीं किया गया है, ऑक्सिलरी के रूप में यहां पे काम आया है। रोहित नीड, अब नोट करने वाली बात देखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको मैंने बताया था कि ही अगर सिंगुलर है तो वर्ब में एस एस लगाइए, लेकिन जब ये नीड what model के रूप में आया है, इसका एस वाला फॉर्म नहीं बनता है एज एन ऑक्सिलरी। आप नोट कर रहे हैं ही नीड आया है, रोहित नीड आया है, need not phone her now, और इसके बाद कोई तरह का टू नहीं आया है। ये बार बार इसलिए डाल रहा हूं दोस्तों कि आपको बार बार सुनते रहो और बार बार अगर सुनोगे तो आपके दिमाग में बिल्कुल बार बार घूमता रहेगा। आगे देखते हैं, यू डू नॉट नीड. अब आप नजर देखिए, यहां पे आ गया डू, डू अपने आप में हो गया ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी का मतलब है ये मेन वर्ब, मेन वर्ब का मतलब है ये ऑर्डिनरी वर्ब। छोटी छोटी बातें आपको समझनी है, अपने आप चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर छह, जो एग्जाम्पल नंबर छह है, मैंने यहां भी आपको कहा था कि अगर डू का प्रयोग करते तो नीड जो है वो ऑर्डिनरी वर्ब का काम आती। Do you need to work now, क्या तुम्हें अब और काम करने की आवश्यकता है? तो ये सारी चीजें आपको समझनी है। इसके बाद नीड नॉट प्लस हैव, ये बहुत ही रेयर यूज लेने वाला स्ट्रक्चर है, बहुत ज्यादा आपको नहीं दिखेगा। ध्यान रहे हमें इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, सेंटेंस बनता है, पढ़ लेते हैं इसे। An action which was not necessary but was performed, मेरी बात को समझिएगा, एक ऐसा एक्शन जो जरूरी तो नहीं था लेकिन परफॉर्म किया गया। अब अगर वो परफॉर्म किया गया है तो यहां पे स्ट्रक्चर कौन सा बनाएंगे हम, नीड नॉट प्लस हैव, और आपको याद होगा हैव के बाद लगती है वी थ्री। एग्जाम्पल देखिए, you need not have gone there, have gone, मैंने कहा था हैव के बाद वी थ्री। स्ट्रक्चर देखिए, नीड नॉट हैव, इसका मीनिंग समझिए, तो मैं वहां जाने की जरूरत नहीं थी, क्यों गए, मतलब गए थे, जरूरी नहीं था। ठीक उसी प्रकार से रोहित नीड नॉट, अब आप ध्यान से देखिएगा, रोहित सिंगुलर है लेकिन हमने एस का प्रयोग नहीं किया है। फोन्ड हर, हैव के बाद थर्ड फॉर्म, उसको कल फोन करने की रोहित को जरूरत नहीं थी। एक एक चीज को बारीकी से मैं समझा रहा हूं, फिर भी आपको लगता है कोई डाउट है, कोई चीज नहीं समझ आ रही है, यही नीचे बहुत ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, कमेंट बॉक्स है, जरूर टाइप करें, हम हमारी टीम के साथ कभी भी जरूर आपको रिप्लाई देंगे, पक्के से रिप्लाई देंगे। फिर भी आपको लगता है डाउट बढ़ रही है, नहीं समझ आ रहा है, स्क्रीनशॉट लीजिए क्वेश्चन का और मुझे सेंड कर दीजिए इस नंबर पे।
डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी जाएगी। ये नंबर हमारा व्हाट्सएप पे सदा ऑन है, ऑलवेज ऑन है। हो सकता है कभी एक घंटा कभी तीन घंटा, लेकिन रिप्लाई हम जरूर करेंगे फॉर श्योर। दूसरी बात दोस्तों, Telegram पे भी हम अवेलेबल हैं, बिल्कुल आप चिंता ना करिए। Telegram पे रेगुलर अपडेट मिलते रहते हैं। इसी चैनल के नाम से आप सर्च करिए DigitalTyari. नीड के बाद नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों डेयर की। डेयर भी सेम ही है दोस्तों, can be treated as an auxiliary और एन ऑर्डिनरी। ऑक्सिलरी ऑर्डिनरी दोनों के रूप में काम आता है। ऑक्सिलरी के रूप में मेनली कब काम आता है? Negative and interrogative forms with direct infinitive. कैसे? सेम रूल जो मैंने नीड के लिए बताया, मीनिंग अलग है, यूजेज बिल्कुल सेम तरीके का है। कैसे? She dared, अब आप देखिए सेकंड फॉर्म का यूज लिया है, दैट मींस ये ऑर्डिनरी फॉर्म है, चैलेंज दिया। She dared her sister to touch her, उसने अपनी सिस्टर को कहा भैया तू मेरे को हाथ लगा के दिखा, चैलेंज दिया है। मेरी बात को अच्छे से समझिएगा, डेयर्ड अगर आया है दैट मींस वहां पे वो ऑर्डिनरी वर्ब है, सेकंड फॉर्म इसका यूज लिया गया है। ठीक उसी प्रकार से आप देख सकते हैं सेकंड वाले पोर्शन में जहां डज नॉट आया है, मैंने कहा था डज या डू अगर वो हेल्पिंग वर्ब के रूप में आए हैं दैट मींस ये जो है वो ऑर्डिनरी वर्ब है, जिसे हम एक्चुअली मेन वर्ब कहते हैं। हिंदी में इसका मीनिंग हो जाएगा वह मुझसे फाइट करने का चैलेंज नहीं कर सकता, ही डज नॉट डेयर, उसने नहीं किया, वो कर नहीं सकता। आई डेयर टू गो, अब ध्यान से देखिएगा टू आया है, दैट मींस क्या है दोस्तों, ये ऑर्डिनरी वर्ब का फॉर्म है। मैंने ऐसा ऐसा किया, डर डेयर किया, सो आई डेयर टू मतलब मैंने उसको करेज रखा, यहां पे एक बहादुरी रखी कि ऐसा है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, he dares to abuse, again to लगाया है, टू लगाया है मतलब ऑर्डिनरी है। जब भी ये ऑक्सिलरी के रूप में आएगा डायरेक्ट इन्फिनेटिव लगेगा, टू लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी वर्ब को जोड़ने के लिए। एग्जाम्पल आपके सामने है, dare not go outside now, मैं चैलेंज कर रहा हूं और ऑक्सिलरी है, आप नोट कर सकते हैं टू नहीं है, आमतौर पे नेगेटिव के लिए आएगा, टू मिसिंग है। He dare not abuse his rivals, dare not, same चीज दोस्तों, dare you go outside now, auxiliary, तुम्हें चैलेंज है कि तुम बाहर जाओ, मतलब मैं मना कर रहा हूं, बहुत ज्यादा स्ट्रांगली ऐसा कहा गया है। ठीक उसी प्रकार से डेयर ही से सो, मतलब उसमें हिम्मत नहीं होनी चाहिए, करेज नहीं होना चाहिए ऐसा बोलने का। He dared not to go outside then, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहां पे टू नहीं लगा है। नीड में हमने कहा था कि पास्ट सिंपल नहीं बनेगा, पास्ट फॉर्म नहीं बनेगा, डेयर में ऐसा नहीं है, डेयर में सेकंड फॉर्म बन सकता है। अब जो आगे दे रखे हैं दोस्तों, यहां ध्यान से देखेगा, डेयर्ड ही से सो, यहां पे पास्ट है और यहां प्रेजेंट है, आपको इसके डेयर से ही पता चल जाएगा। उसने ऐसा पास्ट में कहा, ऐसा हो नहीं सकता, उसका हिम्मत नहीं, मजाल कैसी कि वो कर ले।
यहां पे एक और स्ट्रक्चर है I dare से, ये आता है सपोज के लिए, लाइकली ऐसा होना चाहिए, शायद कब ऐसा होगा। So I dare say she will cheat you, I dare say my friend will pass. Future का प्रयोग किया है कि ऐसी संभावना है, मुझे ऐसा लगता है, I dare से संभावना लग रही है, पॉसिबिलिटी लग रही है, वहां इसका ऐसा प्रयोग किया गया है। मैंने आपको पहले भी बताया था, फिर क्लियर कर देता हूं। S is not used with dare and need as auxiliary. Auxiliary के रूप में एस का प्रयोग डेयर और नीड के साथ नहीं करते हैं। चलिए एक्सरसाइज पे आ चुके हैं दोस्तों, ये हमारी आखिरी एक्सरसाइज और आखिरी का भी आखिरी पोर्शन आपके सामने है। My sister dash to Delhi in such circumstances. अब उसको मना करना है, नहीं जाना चाहिए, मना कर रहा हूं, ध्यान से देखेगा, टू नहीं आएगा यानी कि डायरेक्ट इन्फिनेटिव लगेगा। सो ये सिंपल सी बात कह रहा है कि मेरी सिस्टर को जाने की जरूरत ही नहीं है ऐसी सर्कमस्टेंसेस। मुझे लगता है लॉकडाउन की स्थिति में ऐसा कहा गया होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, पंद्रह नंबर में क्या कह रहा है, she dash here last night as her friend was better than. उस समय उसका दोस्त अच्छा था तो उसको स्टे करने की जरूरत नहीं थी। मैंने आपको बताया था need not plus have plus V three कब लगाते हैं, जब एक्चुअली जरूरत नहीं थी और फिर भी वो काम हुआ, that was not required लेकिन हुआ। ठीक उसी प्रकार से you dash your notebooks from tomorrow, future की बात हो रही है, तुम्हें लाने की जरूरत नहीं है, तुम मत लाना, मना कर रहा है। आप देखिएगा ध्यान से, यहां पे टू नहीं आ सकता है, यहां पे ऐसा पास्ट का कह नहीं रखा है कि नहीं करना चाहिए था, तो इसे हमने हटा दिया। ठीक उसी प्रकार से ऊपर वाले वाक्य में जो मीनिंग निकल के आ रहा है, जो मीनिंग निकल के आ रहा है वो हमें समझना है, नीड not have state हो जाएगा। सेवनटीन नंबर देखिए, dash there while my father had forbidden me. यहां ये कह रहा है क्या मुझे जाने की जरूरत है। आपको यहां पे समझना पड़ेगा कि ये क्या कह रहा है। मतलब ये ऐसा कहना चाह रहा है कि क्या अगर मेरे फादर ने फॉरबिडन पास्ट में मना कर दिया, पास्ट में मना कर दिया तो ये तो आएंगे नहीं दोनों, अब बचा क्या सिर्फ ये, नीड I have gone, मेरे को जाने की जरूरत थी क्या जब मेरे को मेरे पापा ने मना कर दिया था पास्ट में। ठीक उसी प्रकार से दोस्तों ये भी पास्ट में यस्टरडे आया है, तो मुझे लगता है आपको बताने की जरूरत नहीं है, ऐसा हमने कहा है। डेयर का सेकेंड फॉर्म डेयर्ड बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहां डेयर्स आ चुका है तो आपको देखना पड़ेगा he dares dash his rivals. यहां पे हम देखिएगा ही डेयर्स अब्यूजिंग आईएनजी तो फॉर्म देखा ही नहीं हमने।
यहां पे डेयर में एस आया है, क्या ये आपको नजर आ रहा है? अगर ये एस नहीं आता मेरा आंसर फर्स्ट होता। ऑक्सिलरी के रूप में अगर ये आता है तो ही को डेयर चाहिए, एस नहीं चाहिए। ऑक्सिलरी के रूप में डायरेक्ट इन्फिनेटिव लगाते हैं, टू नहीं लगाते हैं। लेकिन चूंकि एस आया है, ये ऑक्सिलरी नहीं है, ऑर्डिनरी है। अगर बुक की लैंग्वेज में बात करें तो ऑर्डिनरी है, तो फिर तो टू लगाना ही पड़ेगा। छोटी छोटी चीजें दोस्तों, आप सोचते रह जाएंगे नहीं तो ऐसा क्या हुआ, अभी तो हम कह रहे थे टू लगाना नहीं है, अभी लगाया। उसका रीजन है हमारे पास, हमने यहां एस देखा है इसलिए हमने यहां टू लगाया है। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, आई डेयर नॉट गो, ये तो बहुत ही सिंपल है, आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो यहां हमारी चैप्टर फिनिश हो जाती है, chapter number three objective general English, जो sp bakshi की किताब है, उसमें रिवीजन एक्सरसाइज हम कर रहे थे दोस्तों। रिवीजन एक्सरसाइज को शुरू करते हैं। चैप्टर नंबर वन टू थ्री कंप्लीट कर चुके हैं, इस प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं इससे पहले। अब जो आया दोस्तों रिवीजन एक्सरसाइज है, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों एक्सरसाइज का है। तो दोस्तों अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा यार, वो हमारी एनर्जी को बढ़ा देता है। बहुत अच्छा लगे तो दोस्तों को भी शेयर करो, आप ही अकेले क्यों बेनिफिट हो रहे हो, ये बेनिफिट अपने मित्रों के साथ भी पहुंचाइए। अगर आप पहली बार आए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, DigitalTyari हमारा चैनल का नाम है। चलिए दोस्तों यहां पे मैं ले चलता हूं आपको रिवीजन एक्सरसाइज पे। Based on functions, voice and modals, correct the following sentence, wrong part of the sentence is given, bold italic, सब कुछ क्लियरली दे रखा है। हिंदी में समझा देता हूं आपको, मॉडल्स का, टेंसेस का और साथ ही साथ यहाँ पे वॉइस का यहाँ पे रिवीजन एक्सरसाइज दे रखा है। एक सेंटेंस दे रखा है, सेंटेंस को करेक्ट करना है, जो रॉन्ग पार्ट है वो बोल्ड है और इटैलिक्स है, आपको नजर आ जाएगा, तिरछा है और गहरा है। चलिए, did you ever go to Appu Ghar in Delhi recently? दोस्तों रिसेंटली अगर आ जाता है, इसका मीनिंग आप समझिएगा, हाल ही की बात कर रहा है। हाल ही की बात कर रहा है मतलब प्रेजेंट परफेक्ट है। प्रेजेंट परफेक्ट है का मतलब क्या है दोस्तों, यू के लिए आएगा हैव, यू तो आएगा ही आएगा, और एवर आ जाएगा जो लिखा है, और हैव के साथ थर्ड फॉर्म आती है, यानी क्या हो जाएगा, have you ever gone to Appu Ghar in Delhi recently. तो एक रिसेंटली शब्द से हमें ग्रामर को पकड़ना होता है, that is most important. Second देखते हैं दोस्तों, देखते हैं हम लोग, Mini has left for her husband last weekend. Last weekend की बात है ना दोस्तों, प्रेजेंट तो आ ही नहीं सकता। आप हैड लेफ्ट भी लगा सकते थे, बट अगर मुझे कहा जाए हैड लेफ्ट और लेफ्ट में बेटर कौन सा है, अगर एक पॉइंट ऑफ टाइम दे रखा है, उसी पॉइंट की बात हो रही है, दैट मींस यहां पे Mini left for her husband's last weekend. दोस्तों ये सारी चीजें जब एक्सरसाइज कराई गई थी उसमें बहुत क्लियरली समझाया गया था। यहां भी मैं थोड़ा फास्ट चल रहा हूं, लेकिन साथ साथ में एग्जाम्पल के साथ, रूल के साथ बता रहा हूं। डिटेल में अगर आपको देखना है, बहुत सिंपल सा है दोस्तों। sp bakshi की जब बुक स्टार्ट हुई, स्टार्टिंग से सारे चैप्टर्स, सारे वीडियोस, बहुत छोटे छोटे दस बारह मिनट का तो एक वीडियो है दोस्तों, आराम से देखते चले जाइए, अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करते चले जाइए। चलिए दोस्तों, वी ऑब्जर्व दैट, हमने ऑब्जर्व किया, पुलिसमैन चेज्ड अ थीफ, उन्होंने क्या एट दैट मोमेंट, उस समय कर रही थी, उस क्षण की बात हो रही है, पास्ट कंटिन्यूअस की बात हो रही है, वो चेज कर रहे थे, पुलिसमैन सिंगुलर है, वॉज चेजिंग हो जाएगा। बात को समझिएगा आप लोग। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, question number fourth, do it, तुम करो इसे अभी के अभी या तुम्हें पनिश कर लिया जाएगा। पैसिव वॉइस का प्रयोग करना है, यू तो आया ही है, फ्यूचर की बात है, पनिश कर लिया जाएगा, तुमको कर लिया जाएगा, उल्टा चलना है, पैसिव बनाना है, यू विल बी पनिश्ड। बात को समझें धीरे धीरे। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं दोस्तों। द पुलिस थिंक दैट, पुलिस को ऐसा लगता है, क्या लगता है? Neena may be there yesterday at the time. दोस्तों पास्ट में यस्टरडे थी तो मे बी की जगह क्या हो जाएगा? माइट बी देयर, क्योंकि आप पास्ट में कभी भी मे का प्रयोग नहीं कर सकते। उसको ऐसा लगता है कि वो ऐसी थी, यानी पास्ट में हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, after he murdered the child the body threw into the river. दो जगह बोल्ड और इटैलिक्स मिल रहे हैं, एक एक करके समझते हैं। आफ्टर का प्रयोग किया है, यानी हमें याद रखना है दोस्तों, आफ्टर वाले पोर्शन में यहां तो आ जाता है we to और यहां आ जाता है हैड प्लस वी थ्री. ये नियम कानून अपने को ध्यान है, इस नियम कानून को फॉलो करते चलें। यानी पहले वाले पोर्शन में ही मर्डर्ड द चाइल्ड की जगह आफ्टर ही हैड मर्डर्ड, ध्यान से देखेगा, उसने मर्डर कर चुका था, उसके बाद की बात है। बॉडी थ्रू, अब देखेगा, एक एक एग्जांपल से समझाता हूं आपको। अगर मैंने कहा आपको राम थ्रू स्टोन्स, राम ने पत्थर फेंका, राम थ्री हो जाएगा। अगर मैं कहता हूं आई थ्रू स्टोन, मैंने पत्थर फेंका। बॉडी थ्रू, बॉडी ने फेंका। अब जरा सोचिएगा आप, क्या बॉडी ने किसी को फेंका है या बॉडी को फेंका गया है? बिल्कुल सोच रहे हैं आप लोग, सही दिशा में चल रहे हैं। यहां बॉडी को फेंका गया है, पैसिव वॉइस है। पैसिव वॉइस के अंदर आपको याद होगा वी थ्री बहुत जरूरी है, सेंटेंस का स्ट्रक्चर बन जाएगा his body वॉज थ्रोन। शायद मेरी बात अच्छे से समझ पा रहे हैं आप लोग, वॉज थ्रोन हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, question number seven, I just had my bath and I am ready. Just, ऐसा अगर जस्ट कभी भी टाइम के लिए आता है ना दोस्तों, सिर्फ वो एक टेंस के लिए आ सकता है, प्रेजेंट परफेक्ट। तो प्रेजेंट परफेक्ट की बात करूं तो आई के लिए आता है हैव, हैड। तो आप क्या कर सकते हैं, I just have had my bath. यहां पे पास्ट सिंपल का प्रयोग किया गया था। नोट करिए दोस्तों, ये यहां पे वर्ब की सेकंड फॉर्म के रूप में आया था, ये वो पास्ट परफेक्ट वाला हैड नहीं है। क्यों, कैसे पता चला मुझे? क्योंकि इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है। तो सारी बातों को मिलाते हुए जस्ट आ गया है, तो जस्ट के साथ हम क्या लगाएंगे, I just have had my bath, मैंने अभी बाथ लिया ही था, एंड I am ready, और मैं रेडी भी हूं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ें। Question number eight, it is beautiful night, यह बड़ी ही सुंदर रात्रि है। अभी की बात हो रहा है, इज कह रहा है द स्टार्स डैश। अब आप ध्यान समझिएगा, ये बड़ी सुंदर रात्रि है और तारे टिमटिमा रहे हैं, तारे चमक रहे हैं, अभी चमक रहे हैं दोस्तों। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का प्रयोग करना है तो स्टार्स प्लूरल है, आर लगाओगे। टिमटिमाने के लिए शब्द है ट्विंकलिंग लगाओगे। The stars are twinkling in the sky. क्यों? अभी ऐसा हुआ, हमने वहां देखा तो नजर आया हमें। चलिए साहब क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए। डोंट वरी, चिंता मत करो, you may leave your purse in the staff tomorrow. अब देखिएगा, सॉरी यस्टरडे, यस्टरडे यानी पास्ट, और पास्ट के लिए तो आ ही नहीं सकता मैं। आपको पास्ट में अगर प्रयोग करना है, यू माइट हैव, तुमने शायद रख दिया होगा पास्ट में, यस्टरडे कल, चिंता मत करो तुमने वहां रख दिया होगा, ऐसा हम कहना चाह रहे हैं। तो माइट हैव योर पर्स हो जाएगा, माइट, सॉरी माइट हैव बोला मैंने, गलती से बोल दिया, यू माइट, देखिएगा माइट हैव, और साथ में क्या आएगा दोस्तों, लीव का लेफ्ट, पास्ट में आएगा, हैव के साथ वी थ्री आएगा, सो माइट हैव लेफ्ट, पास्ट में चला गया। डिनर हैड प्रिपेयर्ड, पहले तो ये बताओ डिनर किसी को प्रिपेयर करता है कि डिनर प्रिपेयर होता है? डिनर तो मेरे को प्रिपेयर करेगा नहीं, डिनर को प्रिपेयर किया जाएगा। उल्टा चल रहे हैं हम, याद करो पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस का फर्स्ट वीडियो उठा के देखेगा, मजा आ जाएगा, कॉन्सेप्ट ही क्लियर हो जाएगा। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो पहले वो देखिए, literally I am saying definitely आपको मजा ही आ जाएगा। तो वो बात समझनी है कि भाई डिनर ने किसी को प्रिपेयर नहीं किया, डिनर को प्रिपेयर किया गया है। अब आगे देखना है, when our guests arrived, arrived past में, तो आप देखिएगा हम क्या चाह रहे हैं। हम पहली चीज तो पैसिव चाह रहे हैं और हम पास्ट में चाह रहे हैं, तो आप देखिएगा द डिनर, अच्छा येट आया है ना तो नेगेटिव भी चाह रहे हैं, ध्यान से देखिएगा येट आया है, हमने उसमें बहुत सारे सेंटेंस किए थे। The dinner had not been prepared, भैया प्रिपेयर ही नहीं हुआ था। और क्या हुआ था कि हमारे जो गेस्ट आ चुके थे, जब हमारे गेस्ट आए थे डिनर तो प्रिपेयर ही नहीं हुआ था। दोनों पैसिव भी बनाना था, नेगेटिव भी डालना था, दोनों चीजें लगा दी। ग्यारह नंबर देखिए दोस्तों, आई कांट हियर, मैं नहीं सुन पा रहा, सुन सकता, व्हाट यू डैश नाउ, मैं नहीं सुन पा रहा तुम अभी क्या कह रहे हो, व्हाट यू आर सेइंग। अब कई लोगों के दिमाग में क्वेश्चन उठता है कि साहब व्हाट आ गया, व्हाट आ गया तो प्रश्न आ गया, प्रश्न आ गया तो इन्वर्जन करो, उल्टा करो, हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट से पहले लाओ। बात बिल्कुल सही है आपकी, हमें जब भी प्रश्नवाचक होगा, जब भी इंटेरोगेटिव होगा, हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले लगाना रहेगा। लेकिन लेकिन ये आपको ध्यान रहे दोस्तों, यहां जो है प्रश्न है या एक एफर्मेटिव सकारात्मक वाक्य, सेंटेंस पढ़िए, I can't hear what you are saying now, मुझे नहीं पता, मुझे सुनाई नहीं दे रहा है कि तुम क्या कह रहे हो। अब सोचो जरा, क्या ये प्रश्न है? कैसे पता चलेगा ये प्रश्न है? इसका कोई उत्तर नजर आ रहा है? जब किसी का उत्तर नहीं है तो फिर ये प्रश्न नहीं है। प्रश्न नहीं है तो याद रखिएगा यहां पे यू आर सेइंग नाउ आएगा, आर यू सेइंग नाउ नहीं आएगा। छोटी सी मिस्टेक करते हैं स्टूडेंट्स। आखिरी सेंटेंस देखिए, how much money did you waste, past की तो बात है, डिड यू वेस्ट, कब वेस्ट किया तुमने? Since the death of your uncle, तुम्हारे अंकल की मृत्यु से अभी तक, यानी मनी के लिए आएगा हैव यू वेस्टेड. ध्यान से देखेगा, हैव आया है यू के लिए, हैज आता राम मोहन सोहन के लिए, और हैव के लिए क्या आता है दोस्तों? We three. सो सिंस आने के कारण डिड गलत हो गया। अभी की बात कर रहा है, कितने पैसे तुम खर्च कर चुके हो, यानी यहां पे क्या हो जाएगा, हैव यू वेस्टेड. आपको मेरी बात समझ आ रही होगी बहुत अच्छे तरीके से। चलिए मैं चलता हूं रिवीजन एक्सरसाइज, क्वेश्चन नंबर थर्टीन से आगे बढ़ना है, थर्टी तक आज हमें कंप्लीट करना है। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको, ये लीजिए दोस्तों, I can't remember when I had seen her last. ध्यान से देखिएगा, उसको लास्ट कब देखा था उसकी बात करना है जनरल वे में। अगर मैं एक सिंगल पॉइंट की बात करूं, मैंने उसको कब देखा, पास्ट सिंपल, तो पास्ट सिंपल में V2 का प्रयोग करते हैं हम। I had seen के स्थान पे I saw her last हो जाएगा। फर्स्ट वाले में मुझे याद नहीं आता कि मैंने उसे लास्ट में कब देखा, पास्ट सिंपल, एक सिंगल पॉइंट की बात हो रही है। My friend will select in the interview next month. देखो नेक्स्ट मंथ की बात है, यानी फ्यूचर टेंस की बात है, फ्यूचर टेंस की बात है, विल का प्रयोग किया गया है। लेकिन अब एक बात समझिएगा, आपका फ्रेंड किसी को सेलेक्ट करेगा या आपका फ्रेंड सेलेक्ट होगा, बस इतना सा याद रखना है। तो आपको पता चल रहा है कि आपका फ्रेंड इंटरव्यू में सेलेक्ट होगा, कोई और करने वाला है, पैसिव वॉइस है। अगर ये पैसिव वॉइस है तो आपको पता है क्या करना है दोस्तों, विल सेलेक्ट की जगह यहां हो जाएगा विल बी सेलेक्टेड। मेरी बात को समझिएगा, मुझे पैसिव बनाना था और पैसिव क्यों बनाना था वही समझाया मैंने आप लोगों को। चलिए लिए चलता हूं क्वेश्चन नंबर 15 पे। दोस्तों smoking has to ban to avoid risk to children. Avoid यानी बच के रहना, रिस्क टू चिल्ड्रन बच्चों के प्रति जो रिस्क है स्मोकिंग का, उससे अगर हमें बचना है, अवॉइड करना है, प्रिवेंट करना है, स्मोकिंग किसी को बैन करेगी या स्मोकिंग को बैन करना पड़ेगा? बिल्कुल सही सोचा आपने, वही तो बार बार कह रहा हूं दोस्तों, आपको समझना है पैसिव वॉइस का यूज। हमने जो वीडियोस बनाए हैं पैसिव वॉइस के, एक एक वीडियो को देखिएगा दोस्तों, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया इस किताब को। तो आप एक बात समझिएगा, हैज टू बैन की जगह क्या हो जाएगा, हैज टू बी बैंड। मेरी बात को बहुत आराम से लीजिएगा, हैज टू बी बैंड क्यों? हमें स्मोकिंग को बैन करना है, स्मोकिंग किसी को बैन नहीं करेगी। चलिए मिटाते हैं इसे, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 पे देखिए साहब, when I called on her, called on, एक तो कॉल बुलाना, कॉल ऑन आप विजिट करते हो, उसको याद करते हो आप। She was mending socks for one hour. अब देखिए ध्यान से, अगर मैं कहूं when I called on her, वह जब मैंने उसको याद किया, she was mending shoes, she was mending socks, कोई दिक्कत नहीं है। सवाल उठेगा व्हाट इज मेंडिंग। अरे भाई मेंडिंग का मतलब है रिपेयर करना। बचपन में एक कविता कहते थे हम, cobbler cobbler mend my shoes. Cobbler बोले तो मोची। हम उस मोची से बात कर रहे हैं जो शूज को ठीक करता है कि भैया मोची भैया कृपया मेरे जूते बना दो। ठीक उसी प्रकार से when I called on her she was mending socks, कोई आपत्ति नहीं थी इस बात में। लेकिन अगर सेंटेंस को पूरा पढ़ा जाए, बॉस यहां लिखा हुआ है फॉर बना, एक घंटे से वो ऐसा काम कर रही थी। It is not continuous, it is perfectly continuous. When it is perfectly continuous हमें क्या करना पड़ेगा, वॉज मेंडिंग की जगह पे हैड बीन मेंडिंग करना पड़ेगा। मेरी बात को ध्यान से समझिएगा, had been mending, question number 16। आगे देखते हैं दोस्तों 17। I think the news might true. पहली बात तो ऐसा मैं सोचता हूं, कुछ भी सोच सकते हो आप, सोचना है आपको। अगर आप इस सेंटेंस को पढ़ें तो आपको यह समझना पड़ेगा इस वाले वाक्य में सबसे बड़ी चीज मिसिंग क्या है। पीछे वाले पोर्शन में द न्यूज जो है, the news main verb missing है। माइट तो एक ऑक्सिलरी है, माइट तो एक मॉडल है, हेल्पिंग वर्ब है, मेन वर्ब कहां है बताओ? और मॉडल के साथ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। तो ध्यान से देखें, ट्रू जो द न्यूज है वो ट्रू हो ऐसा मुझे लग रहा है, might be true. Might be क्यों लगा है दोस्तों? ये यहां पे मेन वर्ब का काम कर रहा है, ये ऑर्डिनरी वर्ब का काम कर रहा है जहां टू बी हम लगाते हैं। मुझे ऐसा लगता है, मैं ऐसा सोचता हूं कि शायद ये जो न्यूज है ये ट्रू हो, हो लगाने के लिए यहां पे बी लगाया हमने। आई टोल्ड हर, अब याद कर लो दोस्तों, टोल्ड हर यानी पास्ट आएगा, क्लियर है। वॉज अंडरस्टैंडिंग, पास्ट आया भी है। देखो कितना कितना बढ़िया टेक्निकल क्वेश्चन बनाया है यहाँ पे क्वेश्चन बनाने वाले ने। पास्ट भी कर दिया टोल्ड, और टोल्ड के बाद वॉज अंडरस्टैंडिंग भी कर दिया। लेकिन अगर आपको याद हो एक लिस्ट ऑफ वर्ब्स मैंने आपके साथ शेयर की थी, वो ऐसे वर्ब थे जहां पे आईएनजी अवॉइड करना है। हमारे वीडियोस में मिल जाएगा, नहीं मिले कोई टेंशन नहीं लेने का। आप बुक खोलिएगा, आप प्रेजेंट जब ये टेंसेस चल रहे थे वहां हमने किया था दोस्तों, ऐसे कुछ वर्ब्स जहां आईएनजी अवॉइड करना है। अवॉइड करना है का मतलब है यहां आ जाएगा I told her that I understood her very well. मैंने उसको समझ लिया है, I understand this, I know this, I am knowing this नहीं लगाते हैं, I am believing this नहीं लगाते, I believe you. तो आप मेरी बात को समझेगा, अंडरस्टैंडिंग का आईएनजी अवॉइड करना है। दैट मींस यहां पे I understood her very well. 19 देखिए साहब, while she strolled in the garden, while आया है, एक चीज याद रखना अपने दिमाग में, आमतौर पे वाइल का प्रयोग कंटिन्यूअस सेंस में होता है, जब ऐसा हो रहा था, वाइल she was strolling, जब वह स्ट्रोलिंग कर रही थी गार्डन में, she came across her old friend. Came across क्या मीनिंग होता है दोस्तों केम अक्रॉस का? केम अक्रॉस का मीनिंग होता है सामने से एकदम से अचानक से आ जाना, किसी का मिलना। कम अक्रॉस का मतलब है अचानक से किसी का मिलना। सो, इसने कहा आई केम अक्रॉस, मैं आया सामने हर ओल्ड फ्रेंड, यानी स्ट्रॉलिंग की जगह क्या हो जाएगा, वाइल she was strolling, जब ये कर रही थी। व्हेन के साथ आमतौर पे पास्ट सिंपल, वाइल के साथ आमतौर पे past continuous. Question number 20, the labourers tired after a day's work and are enjoying sound sleep. अभी वो एंजॉय कर रहे हैं, आर एंजॉइंग साउंड स्लीप। दोस्तों ध्यान देखिए, साउंड, एक साउंड का मतलब होता है आवाज, मैं कुछ बोल रहा हूं आपकी तरफ आवाज आ रही है, नहीं बोलूंगा तो आवाज नहीं आएगी। अब मेरी बात को समझिएगा, अभी वो साउंड स्लीप ले रहे हैं, अब इसमें आवाज का क्या लेना देना। साउंड का एक और मतलब होता है गहरा, अगर गहरी नींद में कोई होता है साउंड स्लीप का प्रयोग करते हैं। दैट मींस पीछे वाले पोर्शन में तो बिल्कुल सही है। अब यहां पे हम कहना चाह रहे हैं कि आफ्टर अ डेज वर्क, तो द लेबरर्स आर टायर्ड, अभी बहुत थके हुए हैं, आर टायर्ड पैसिव बनाना पड़ेगा, उन्होंने किसी को थकाया नहीं है, वो खुद थके हुए हैं। सो क्या बन जाएगा, द लेबरर्स आर टायर्ड, वे थके हुए हैं, आफ्टर अ डेज वर्क, एक दिन के कार्य से, और अभी तो नींद एंजॉय कर रहे हैं। चलिए साहब क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। The boss satisfied to see the neat work of the secretary yesterday. पहले बात तो यस्टरडे आया, यस्टरडे आया मतलब पास्ट होएगा, पास्ट होएगा और सेटिस्फाइड आया है, अपना दिमाग कहता है बिल्कुल टकाटक रेडी ओके टकाटक। लेकिन एक बात समझिए, यस्टरडे आया है यानी पास्ट होगा, पास्ट होगा तो सेटिस्फाइड आएगा, यहां तक आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। लेकिन आपको यहां पे देखना है बॉस संतुष्ट करेगा या सेक्रेटरी के काम, नीट काम को देखकर बॉस सेटिस्फाई होगा। मेरी बात को समझिएगा, बॉस सेटिस्फाई होगा ये सही है या बॉस सेटिस्फाई करेगा? तो आपको क्लियर पता चल रहा है कि यार बॉस सेटिस्फाई होगा ऐसा कहना चाह रहे हैं। So the boss was satisfied, passive बनाना पड़ेगा कि बॉस सेटिस्फाई हुआ किसको देखकर, अपने सेक्रेटरी के नीट वर्क को देखकर। का क्वेश्चन नंबर 22 देखिए साहब, please wait for a while, कोई एरर नहीं है इसमें। वो कह रहा है कृपया कुछ समय के लिए, फॉर अ वाइल, कुछ समय के लिए आप इंतजार करिए। क्यों? माय वाइफ प्रिपेयर्स कॉफी नहीं आएगा, अब अभी इंतजार करो, मेरी वाइफ प्रिपेयर कर रही है, इज प्रिपेयरिंग कॉफी। समझिएगा मेरी बात, मतलब वो ये कह रहा है कि आप रुको, अभी अभी ये काम चल रहा है, रहा कंटिन्यूअस है, प्रेजेंट का कंटिन्यूअस, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में क्या हो जाएगा, इज प्रिपेयरिंग हो जाएगा। एक एक सेंटेंस पे विद मीनिंग विद रूल समझा रहा हूं दोस्तों। अच्छा लगे तो यार लाइक जरूर करिएगा। जितने ज्यादा लाइक्स होते हैं, जितने ज्यादा व्यूज होते हैं वीडियो के दोस्तों, वो हमारे लिए बहुत बड़ा एनर्जी का सोर्स बनता है। जितनी ज्यादा आप लाइक करेंगे उतना अच्छी एनर्जी से हम और आगे पढ़ाने की कोशिश करेंगे कि यार मजा आ रहा है। कमेंट्स देख के तो हम बहुत खुश हो जाते हैं, एवरीबॉडी इज सेइंग कि सर बहुत बढ़िया किताब है, किताब को जारी रखिएगा। हमारी पूरी कोशिश है दोस्तों कि इसे कंप्लीट करना ही है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 23, आई वंडर, मैं ऐसा सोच रहा हूं, बड़ा वंडर हो रहा हूं, what Atul had done lately. आपको याद होगा ये शब्द आया था पहले, लेटली का मतलब होता है रिसेंटली, हाल ही में। तो हम यहां अगर देखें कि भैया अतुल ने क्या किया है हाल ही में, तो हैड डन की जगह क्या हो जाएगा दोस्तों, हैज डन, क्योंकि हाल ही में कह रहा है, प्रेजेंट का परफेक्ट है। याद रखिएगा मेरी इस बात को, इस कारण से हैड डन के स्थान पर हैज डन हो जाएगा। 24 देखिए, ही मे सक्सीड, वह सक्सीड हो जाए, इन हिज न्यू वेंचर, उसके दोस्त ने प्रे किया। अब मेरी बात समझिएगा, उसके दोस्त ने ऐसा प्रे किया है, ऐसा भगवान से प्रार्थना करी है। ही मे सक्सीड नहीं आएगा, ही मे में तो शायद आ रही है। आपने अगर प्रार्थना करी है तो आप क्या कहना चाहोगे? आपको याद होगा हमने जब मे पढ़ा था तो हमने कहा था सेंटेंस की शुरुआत में आप विश दुआ करने के लिए लगाते हो, may he succeed in his new venture, भगवान से प्रार्थना करिए भगवान कृपया उसे सफलता दे। तो ही मे सक्सीड में तो आप डाउट कर रहे हो, शायद सफलता मिलेगी, मे अगर ही के बाद आया, हमने प्रार्थना करी है, मे ही सक्सीड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए बॉस।
Before you started you must check your purse. You started past में, आपने जब ये शुरू किया आपको ये कर लेना चाहिए था, कर लेना चाहिए था। मस्ट का प्रयोग करना है, यू मस्ट हैव. आप लगा सकते हैं यू शुड हैव, तुम्हें ये कर लेना चाहिए था। यू मस्ट हैव चेक्ड, तुमने ये किया होगा, ऐसा वो कहना चाह रहा है। तो आपकी जो इच्छा लगा दो। बिफोर यू स्टार्टेड, जब तुमने स्टार्ट किया उससे पहले तुमने ये काम किया होगा। मस्ट हैव चेक्ड या शुड हैव चेक्ड आएगा। 26 देखिए, he has finished dinner yet. Yet यानी अभी तक, अभी तक यानी काम पूरा नहीं हुआ, नहीं हुआ है, नेगेटिव लगाना है, नेगेटिव लगाना है। He has not finished the dinner yet. Yet से बहुत क्लियरली पता चल रहा है कि ये नेगेटिव सेंस है, नेगेटिव है मतलब नॉट आएगा। He has not finished the dinner yet. 27 देखिए, सिंस आ गया है, she started journeying, जब से उसने जर्नी, सिंस का यहां पे मतलब क्या है, जब से। सिंस का एक मतलब होता है चूंकि, तो ये कह रहा है कि जब से उसने जर्नी शुरू की है, she had been feeling sick, she had been feeling sick. अभी देखिए, जब से उसने जर्नी स्टार्ट करी पास्ट में, she had felt sick, यहां पे क्या हो जाएगा, फेल्ट सिक हो जाएगा और यहां पे हैड आ जाएगा। हैड भी आ सकता है, हैज भी आ सकता है। फीलिंग सिक नहीं होगा यहां पे, आईएनजी को अवॉइड करेंगे हम, उसको ऐसा लगा तो यहां पे क्या आ जाएगा, शी हैज फेल्ट सिक या had felt sick. Question number 28 देखिए, the book has just lost today. Today के साथ हैज जस्ट लॉस्ट कैसे लगाएंगे? उसने तो सिंपल सा कहा है कि भाई आज खो गई है ना, तो आप तो कुछ मत करो बॉस, हैज और जस्ट दोनों हटा दो। द बुक लॉस्ट टुडे, आज खो गई, हैज जस्ट लगाने के बाद टुडे नहीं आ सकता है, तो हमने हैज जस्ट को हटा दिया है। या टुडे नहीं होता तो सेंटेंस वैसे ही सही होता। I am to Mumbai recently with my family. I am की जगह हो जाएगा दोस्तों रिसेंटली, हाल ही में ऐसा हुआ है। आपको याद होगा जब भी हाल ही में होता है प्रेजेंट परफेक्ट होता है। प्रेजेंट परफेक्ट होना एम बी, बी का फॉर्म है और यहां बी का ही फॉर्म लगा रहे हैं, बी का थर्ड फॉर्म लगाया been. I have been to Mumbai recently. हम यहां कहना चाह रहे हैं अभी हाल ही में हम रिसेंटली मुंबई जाके आए हैं। लास्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वाइल यू वर यंग, जब तुम यंग थे, you ought to learn good habits, तुम्हें ऐसा करना चाहिए था जो किया नहीं। बिल्कुल याद आ गया आपको, you ought to have याद होगा दोस्तों जब ऑट टू का आखिरी पार्ट आया था और हर हर मॉडल के लास्ट में आया था, ऐसा होना चाहिए था लेकिन नहीं हुआ, उस केस में हमने modal plus have plus V three लगाया। तो ध्यान से देखिएगा, ought to plus have plus V three, ought to learn error नहीं है, ऑट टू लर्न अपने आप में ग्रामेटिकली करेक्ट है। पूरे सेंटेंस के साथ कनेक्ट करो तो कनेक्ट नहीं होगा। जब तुम यंग थे you ought to have learn, तुम्हें यंग कर लेना चाहिए था जो तुमने नहीं किया। तो दोस्तों चैप्टर का जब रिवीजन होता है ना, सबसे महत्वपूर्ण होता है। चैप्टर को पहले अच्छे से पढ़ लो, आराम से रिवीजन करो। इस बुक की खासियत देखिए दोस्तों, तीन चैप्टर खत्म हुए, पूरी रिवीजन एक्सरसाइज तीनों चैप्टर की मिला के, तो क्लियर हो जाता है कौन सा चीज कहां अप्लाई करना है। एप्लीकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट, एग्जाम में लिखा हुआ थोड़ी आएगा कि ये वाला क्वेश्चन इस चैप्टर से है, वहां तो सब मिक्सिंग आएगा। तो इतनी बढ़िया बुक है ना दोस्तों, मजा आ जाएगा। तीन चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं दोस्तों और तीन बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर। अब उन तीनों चैप्टर की रिवीजन क्लास चल रही है। रिवीजन एक्सरसाइज के अंदर फर्स्ट थर्टी क्वेश्चंस हम कंप्लीट कर चुके हैं और आगे बढ़ते हैं। चलिए यहाँ पे आ, बहुत सिंपल सी बात लिखी है दोस्तों, लाइक करिए, शेयर करिए। दोस्तों अगर आप पहली बार यहाँ आए हैं तो सब्सक्राइब भी करिए। फोन नंबर हमने आपके साथ शेयर किए हैं सो that आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कोई डाउट पूछ सकते हैं, anything you want to ask. आप अपने स्क्रीनशॉट भेजिए, pdf अवेलेबल नहीं है तो pdf के लिए बोलिए, व्हाट एवर यू वांट, जो भी आप चाहते हैं जरूर देखिए। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको सीधा एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से स्टार्ट करेंगे हम। देन आई रियलाइज, ध्यान से देखिएगा, देन आई रियलाइज यानी बाद में मैंने रियलाइज किया। क्या रियलाइज किया? समथिंग बर्न। दोस्तों समथिंग जो है कोई ऐसी चीज मैंने रियलाइज कर रहा हूं, यानी कोई चीज जल रही थी, समथिंग वाज बर्निंग, कुछ ना कुछ जल रहा था, वो स्वयं जल रहा था, समथिंग वाज बर्निंग, कोई प्रकार का यहाँ पे कंटिन्यूअस टेंस का यूज लिया जाएगा। सिंपल सा, देन आई रियलाइज, मैंने उसके बाद रियलाइज किया दैट पास्ट में कि कुछ जल रहा था, ये उस समय रियलाइज किया, इसलिए हमने पास्ट का कंटिन्यूअस यूज लिया। आगे देखिए दोस्तों, when I visited my friend, जब मैं मेरे दोस्त के घर गया, शी वो क्या कर रही थी, had been sweeping the floor. देखिए हैड बीन प्लस आईएनजी का प्रयोग तब किया जाता है जब काफी समय से काम चल रहा है। एक बार का अगर मान लीजिए ये पोर्शन नहीं होता और सीधा लिखा होता she had been sweeping the floor, फिर भी मैं काम चलवा लेता, उससे मुझे ये पता चलता कि वो काफी समय से फ्लोर यानी कि फर्श, स्वीप यानी झाड़ू, फर्श पर झाड़ू लगा रही थी। लेकिन जब मैं विजिट किया, जब मैं पहुंचा, जब मैंने देखा, तो मुझे लगता है बेटर ऑप्शन सिंपल सा, जब मैं वहां गया वह झाड़ू लगा रही थी। पास्ट कंटिन्यूअस का प्रयोग करना सबसे बेस्ट है।
क्वेश्चन नंबर 33 देखिए साहब, ही रिटर्न द मनी। रिटर्न का मतलब है वापस देना। एक गलती जो बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं, ध्यान रखिएगा दोस्तों, सुपरफ्लुअस वर्ड्स का एरर है। रिटर्न और बैक, ये दोनों शब्द एक साथ नहीं आ सकते। भाई रिटर्न वापस देना, बैक यानी पीछे, तो वापस पीछे कैसे देना? रिटर्न का मतलब ही वापस देना होता है। रिटर्न बैक का प्रयोग अगर किया जा रहा है सेंटेंस में, एरर है, बैक हट जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों, he return the money, money to the police, police को, though he could keep it. अब ध्यान से देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसने पैसा पुलिस को लौटा दिया। दो, दो का मतलब है हालांकि, यद्यपि। वो क्या कर सकता था? वह खुद रख सकता था, रखा नहीं उसने, रख सकता था। ऐसा काम जो वो कर सकता था किया नहीं। कुड हैव केप्ट, मेरी बात को समझेगा ध्यान से, वह उसने पैसा पुलिस को लौटा दिया हालांकि वह खुद रख सकता था। कुड हैव केप्ट, यहां पे सिंपल सा आंसर हो जाएगा। चलिए 34 देखते हैं। She was never to such, अब देखिए सेंटेंस को देखिएगा, she was never to such a nice movie. अब आप जरा सोचिए, अगर यहां पे वॉज आ चुका है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, मेन वर्ब मिसिंग है, तो सेंटेंस तो नहीं बन पाएगा। आगे देखिए, बिफोर हर मैरिज, उसकी शादी से पहले उसने ये काम कभी भी नहीं किया था, तो ऐसा कभी कुछ कहना हो, हैड नेवर बीन, हमने वॉज का ही भी बनाया, ध्यान रखिएगा। वॉज अगर मेन वर्ब की बात करें तो हमारे पास बी, वॉज और बीन, तो मैं इसे अगर सेकंड फॉर्म मान लेता हूं तो उसी का थर्ड फॉर्म मैंने यूज लिया है। शी हैड नेवर बीन, वह कभी भी सच अ नाइस मूवी, इतनी बढ़िया पिक्चर में शादी से पहले कभी नहीं गई थी। शादी के बाद बहुत सारी चीजें हो जाती हैं। चलिए सब आगे देखिए, कैन यू प्लीज, क्या आप हेल्प कर सकते हैं in getting a job, job help करने में क्या आप सक्षम हैं, ऐसा पूछ रहा है। मुझे लगता है कि पोलाइटनेस अगर दर्शानी है आपको तो इसका बेटर वर्ड है कुड यू प्लीज। आपको ध्यान होगा हमने जब कैन कुड पढ़ा था तो हमने कहा था पोलाइटनेस के लिए आप कुड का प्रयोग करेंगे। कुड यू प्लीज, आप कृपया हेल्प कर पाएंगे मेरे बेटे को गेटिंग अ जॉब, जॉब मिलने के लिए। I could not open the lock, मैं लॉक ओपन नहीं कर पाया। क्यों? Because I lost the key, क्योंकि मैंने चाबी खो दी। अब ध्यान से देखेगा, मैंने चाबी खो दी है, बेटर आंसर होता आई हैव लॉस्ट, लेकिन चूंकि यहां पे कुड आया है, मतलब मिटाना नहीं चाहिए मुझे इधर, चूंकि यहां पे कुड आया है, हैव से बेटर क्या होता है, हैड।
मैं नहीं ओपन कर पाया। क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि पहले ही मेरे पास चाबी खो चुका था, खो चुका था। परफेक्ट पास्ट, पास्ट परफेक्ट का प्रयोग हो गया। So I could not open the lock, lock open नहीं कर पाया क्योंकि मैं चाबी खो चुका था। नेक्स्ट देखिए question number 37, if you get through, अगर तुम get through the examination, get through का मतलब होता है गेट सक्सेस, सफलता प्राप्त करना, एग्जामिनेशन क्लियर कर जाना, पास हो जाना। अगर आप एग्जामिनेशन पास हो जाते हो, आई शैल वेरी हैप्पी। अब जरा सोचिएगा कि यहां मेन वर्ब मिसिंग है, शैल हमारा मॉडल है, मॉडल के साथ कहीं ना कहीं मेन वर्ब की जरूरत है, अकेले हेल्पिंग वर्ब से काम कैसे चलेगा? तो यू आई शैल बी होऊंगा। बी के लिए मैं फिर बता दूं, एक तो मैं अभी थोड़ी देर पहले का बी वॉज बीन, और बी वॉज बीन तो उसके तीन फॉर्म हुए, इसका हिंदी अर्थ होता है होना। अगर तुम एग्जाम में पास हो जाते हो, होते हो, मैं बहुत ज्यादा खुश होऊंगा, I will be very happy. तो बी तो आएगा ही आएगा, बिना उसके कनेक्ट कैसे करोगे आप? क्वेश्चन नंबर 38 देखिए, I have been writing 6 letters since morning. देखिएगा अगर यहां पे ऐसा कुछ होता, कुछ हटाया देखिए ध्यान से मैंने, मैं पत्र मॉर्निंग से लिख रहा हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। मैं पत्र लिख रहा हूं, मॉर्निंग से लिख रहा हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, करो भैया, लेटर लिखना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है, अब वो डिपेंड करता है कि आप किसको लिख रहे हो। अब यहां पे ध्यान से देखें तो छह लेटर, ध्यान से अगर आप देखें तो मुझे जहां तक याद आ रहा है ये रिवीजन में आया है, ये एक्चुअली एक्सरसाइज में भी आया था क्वेश्चन। और अगर आपको मैंने कहा था जब वो छह लेटर सिंस मॉर्निंग के साथ है, हैव बीन राइटिंग की बजाय लिख चुका हूं, आई हैव रिटन चुका हूं, परफेक्ट प्रेजेंट का परफेक्ट, मैं छह लेटर मॉर्निंग से लिख चुका हूं, सिक्स आया है इसलिए हमने यहां बेटर क्या लगाया, परफेक्ट टेंस लगा दिया। चलिए दाब, I was to catch the first train, मुझे फर्स्ट ट्रेन पकड़नी थी, but had to cancel the programme. अब ध्यान से देखिएगा, I was to catch the first train में तो कोई प्रॉब्लम लग नहीं रही मुझे, क्योंकि मुझे ऐसा एक काम करना था, मुझे पहली ट्रेन पकड़नी थी, लेकिन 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 had to cancel the programme, programme cancel करना पड़ा, मतलब ये वाला काम नहीं, मतलब ये कैंसिल होने के कारण ये काम नहीं हुआ। नहीं हुआ तो आपको याद करना था दोस्तों, I was to Have caught. अगर आपको याद हो तो ऐसा काम जो नहीं होता था, modal plus have plus V three, should have caught, would have caught, has to have caught. तो यहां पे हमने क्या किया, वॉज टू, बीइंग वाला प्रयोग किया है, to be plus have plus V three. बिल्कुल अच्छे से स्ट्रक्चर याद आया होगा आपको। मैंने ऐसा करना था लेकिन नहीं हो पाया। लास्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, when I met her last year, past की बात कर रहे हो, जब मैं उससे मिला था, कब, पिछले वर्ष। She was married, अगर इतना ही होता तो अपना काम चलता। जब मैं उसे मिला था उसकी शादी हो गई थी, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, तुम भी शादी कर लो भाई। यहां ये कुछ और कह रहा है, अगर आप गौर से देखें मेरे दोस्त, फॉर थ्री इयर्स, तीन वर्षों से उसकी शादी हो चुकी थी। She had been married. अब हैड क्यों लगाया साहब? Met her last year, past की बात है, पास्ट की बात है, हैड बीन प्लस मैरिड। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको सीधा आखिरी के दस क्वेश्चंस पे। You ought to honest, ध्यान से देखिए दोस्तों, you ought to honest, कुछ कमी नजर आ रही है आपको। मुझे यहां सबसे बड़ी कमी नजर आ रही है दोस्तों, मेन वर्ब मिसिंग है। बॉस आप कैसे, ऑट टू के बाद तो वर्ब चाहिए, और आप ये कह रहे हो तुम्हें तुम्हारी डीलिंग्स में, जो तुम लेन देन करो, जो तुम कोई भी व्यापार, कोई भी कार्य करो, उसकी डीलिंग्स में तुम्हें ऑनेस्ट होना है। पिछले वीडियो में भी होने की बात की थी दोस्तों, होने के लिए वर्ड आता है be. So you ought to be honest in your dealings. अगर मेरी बात समझ आ रही है आप लोगों को, वो सिंपल सी बात कह रहा है कि तुम्हें अपनी डीलिंग्स में ऑनेस्ट होना पड़ेगा, मतलब ऑट टू बी ऑनेस्ट यहां पे मिसिंग था। He is reading a biography, वह एक बायोग्राफी पढ़ रहा है। दोस्तों एक चीज जो है क्लियर कर देता हूं, अगर कोई किसी और दूसरे पर्सन के बारे में उसकी जीवनी लिख रहा है तो उसे इंग्लिश में कहते हैं बायोग्राफी। मैं स्वयं मेरी जीवनी, मेरी आत्मकथा लिख रहा हूं तो उसे कहेंगे ऑटोबायोग्राफी। सो ये कहना चाह रहा है कि वह बायोग्राफी पढ़ रहा है, विच इज द थर्ड, जो तीसरी है दिस ईयर जो वो पढ़ रहा है। He he is reading a biography which is the third he has, या फिर ही इज जो है रीडिंग। क्यों? क्योंकि वो इसी ईयर की बात कर रहा है, इस वर्ष वह तीसरी पढ़ रहा है। चलिए 43 देखते हैं, ऑन द नेक्स्ट दशहरा। दोस्तों फ्यूचर की बात हो रही है, ध्यान से अगर आप नोट करें तो आने वाले दशहरा की बात हो रही है। They will live together for ten years, वह दस वर्षों से साथ रह रहे होंगे। बिल्कुल सही पहचाना आपने, ये है परफेक्ट कंटिन्यूअस, फ्यूचर का परफेक्ट कंटिन्यूअस। एक बार मिटा के थोड़ा समझा दूं मैं आप लोगों को तो क्या हो जाएगा, will have been living for 10 years. कब? टुगेदर, लिविंग टुगेदर कब? ऑन द नेक्स्ट दशहरा, अगले दशहरा पर वो रह रहे होंगे साथ में 10 वर्षों से। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, वी लेफ्ट फॉर दिल्ली, हमने दिल्ली के लिए छोड़ा, निकले हम दिल्ली से। After the function was over, जब फंक्शन जो है खत्म हो चुका था, पास्ट में खत्म हो चुका था, वॉज की जगह क्या आ जाएगा? Had been. आफ्टर का नियम भी बताया था, आफ्टर से पहले we to, after के बाद हैड we थ्री। चलिए साहब आगे बढ़े हम, क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं। इट वाज वेरी हॉट, वह बहुत गर्मी थी, वहां बहुत गर्मी थी। You need not bring your, अब ध्यान से देखिएगा, वॉज वेरी हॉट का मतलब क्या है? पास्ट की बात है। पास्ट में अगर गर्मी थी, अगर आने वाले फ्यूचर की बात कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप बोल देंगे यू नीड नॉट ब्रिंग, यहाँ बहुत गर्मी है तो मैं लाने की जरूरत नहीं है। It is hot, you need not bring, लेकिन ये पास्ट की बात कर रहा है, ऐसा कोई काम जो नहीं करना था पास्ट में, नीड नॉट हैव ब्रॉट, कोई ऐसा कार्य जो पहले तुम्हें नहीं करना चाहिए था, तुमने यूं ही किया, उसके लिए हम लगाते हैं नीड नॉट के साथ have plus V three. Question number 46 देखिए साहब, I have been to Bhopal last year. दोस्तों लास्ट ईयर की बात कर रहा है, एक पॉइंट की बात कर रहा है, कभी भी आप इस तरह का प्रयोग नहीं करते। नंबर वन, हैव तो आएगा ही नहीं। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि आप एक्चुअली प्रेजेंट की बात ही नहीं कर रहे हो। हैड भी नहीं आएगा क्योंकि ये लास्ट ईयर एक पॉइंट है, और इन दोनों को हटा दूं तो बेस्ट क्या हो जाएगा? I was to Bhopal, been की जगह वॉज बेस्ट है, आई वॉज टू भोपाल, ठीक है ना। uh, और बेहतर इसे कर सकते हैं, I had been to Bhopal तो नहीं होगा। आप इस पूरे को एक साथ चेंज कर सकते हैं, इस पूरे को चेंज कर सकते हैं। अगर आप गए थे ना, I went to Bhopal, simple है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। I went to Bhopal last year. चलिए 47 देखिए, यस्टरडे, ये भी पास्ट है, पास्ट में हैव कैसे आएगा, ये भी हटा देते हैं, यहां सिंपल सा पास्ट डाल देते हैं। वेयर वर यू यस्टरडे, आप एक पॉइंट की बात कर रहे हैं, स्ट्रेच की बात नहीं कर रहे हैं। पॉइंट की जब भी बात करते हैं हम हमेशा पास्ट सिंपल लगाते हैं। Where were you yesterday. 48 number देखिए, will you please send me some money. अब देखिएगा, वैसे तो फ्यूचर की बात हो रही है, ऐसा करोगे क्या, लेकिन चूंकि पोलाइटनेस है, हमें पैसा चाहिए, कुछ ना कुछ पोलाइटनेस डालना पड़ेगा। विल की जगह क्या हो जाएगा दोस्तों, याद होगा आपको अच्छे तरीके से, would you please send me some money. तो धीरे धीरे एक एक चीज के साथ एक एक नियम बताते जा रहा हूं। यही खास बात है दोस्तों बुक्स के साथ पढ़ने के लिए। अगर ये वीडियो अगर आप साथ में देख रहे हैं बहुत मजा आ जाएगा। चलिए, who is she with him, उसके साथ ये कौन है, I think she will be. अब ये फ्यूचर में उसकी वाइफ बनेगी ऐसा थोड़ी कह रहे हो आप, अनुमान लगा रहे हो, she is likely to be. So अगर आपको याद हो अनुमान वाले केस में हमने क्या किया था, she would be his wife, ऐसा अनुमान है, पॉसिबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, she would be his wife. आखिरी क्वेश्चन दोस्तों, is Shiva used to sleep late. अब आपको याद होगा यूज टू के बाद हमें जेरंड का प्रयोग करना है, सो that हम कोई कार्य के मतलब क्रिया के हम यूज टू नहीं होंगे, कोई ना कोई आपके सामने कार्य होगा, प्रोसेस होगा। तो यहां पे स्लीप की जगह याद होगा आपको अच्छे तरीके से हमने आईएनजी का प्रयोग किया है। ये स्लीपिंग यहां पे वर्ब नहीं है, मैंने वीडियो में भी कहा था आपको, यहां जो स्लीपिंग है ING form of the verb used as noun known as gerund, मतलब कि आईएनजी फॉर्म का हमने नाउन में रूप लिया है जिसे हम जेरंड कहते हैं, वो प्रयोग किया है। तो दोस्तों हमने यहां देखा पूरी एक्सरसाइज जो है यहाँ पर रिवीजन वाली कंप्लीट हो जाती है। यहाँ हमारे चैप्टर तीन और हमारे साथ की जो रिवीजन है वो खत्म हो जाती है। नेक्स्ट चैप्टर के लिए बने रहिए हमारे चैनल पे। Thank you.
Please like, share, subscribe digital Tyari.